प्यारे बच्चों नमस्कार, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप बेटर होंगे, आपकी पढ़ाई लिखाई बेहतर ढंग से चल रहा होगा। आज आपकी पहली क्लास है अर्थमेटिक में, नहीं लग रहा होगा मन में बहुत सारी बातें चल रहा होगा कि कैसे पढ़ाई होगी, क्या सीखेंगे, क्या मेरा पैसा डूबेगा, बहुत तरह के मन में बात चल रहा होगा, लेकिन टेंशन मत लीजिए। हम मैथ को जब भी पढ़ाना स्टार्ट करते हैं क्लास में तो हम पहले बोल देते हैं कि आप मैथ में क्या हैं, क्या जानते हैं, हमें उससे कोई लेना देना नहीं है। यानी आप मैथ जानते हैं अथवा ना जानते हैं, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। आप अगर मैथ ना जानते हैं तो मेरे लिए और बहुत बढ़िया बात है, क्योंकि हम स्टार्ट यहाँ पे जो करने वाले हैं वो जीरो से ऊपर तक करने वाले हैं, यानी स्टेप बाय स्टेप आपको हम बताने वाले हैं। अतः मन में टेंशन नहीं जाना चाहिए। हाँ, एक बात और आपसे कहेंगे, आप कंटिन्यू रहेंगे, कॉपी कलम लेकर साथ में पढ़ेंगे। ये मत समझिएगा कि ये ऑनलाइन क्लास है तो हम कॉपी कलम ना लें, बिल्कुल ऑफलाइन में जिस ढंग से आप क्लास करते हैं उसी ढंग से यहाँ पे आपको क्लास करना है, तब जाकर आपको फायदा होगा। और जो बताते हैं उसकी प्रैक्टिस भी आपको बार बार करना है। और क्यों वाली बात है, है ना, ऐसे भी अब मन में लगता होगा कि ये कैसे हुआ, ये कैसे हुआ, अपने आप सारी बात क्लियर होता चला जाएगा आपको पूछने से पहले। ठीक है दोस्तों, तो शुरू करें आज का क्लास। आज सबसे पहला क्लास आपका है और उसमें हम पढ़ाने वाले हैं c9 method. ध्यान से आप समझिएगा, C nine method, C nine method, ठीक है, c9 method ये क्या है, हम इसको पहले क्यों बताते हैं क्लास में, क्योंकि जब भी हम मैथ को बनाते हैं तो वहां पे सबसे बड़ा समस्या आता है कैलकुलेशन में। नियम तो बहुत आसान है, बताएंगे तो चुटकी में बन जाएगा। तो सबसे पहले समस्या आता है कैलकुलेशन का, तो कैलकुलेशन को सबसे पहले कम करना सीखें, उसके लिए हम यूज करते हैं c9 method. ठीक है, चलो जैसे देखिए यहां पे अगर कोई एग्जाम्पल एक हम लेते हैं, मान लो कि यहां पे दे दिया है चौबीस प्लस प्लस यहां पे मान लो दे दिया पैंतीस, चौबीस प्लस पैंतीस बराबर बासठ। तो जब भी ये दे दिया जाता है, है ना, पहले समझिएगा, ऐसा ना समझिएगा क्वेश्चन इजी है, ये क्या बता रहे हैं, है ना। अगर ये क्वेश्चन को दे देते यहाँ पे कि 24 प्लस 35 का मान क्या होगा, तो आपको साथ में चार ऑब्जेक्टिव, चार ऑप्शन भी वो दे देगा, नहीं एक में डाल देगा पांच चार नौ तीन दो पांच, एक में इसका सही उत्तर डाल देगा और चार में इससे मिलता जुलता ऑप्शन डाल देगा। जैसे मान लो यहाँ पे उनहत्तर डाल दिया, यहाँ पे मान लो उनचास डाल दिया, यहाँ पे मान लो ये डाल दिया, इस ढंग से चार मिलता जुलता ऑप्शन डाल देगा। अब आपको कहेगा कि इसका आंसर क्या होगा, ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। यानी कि हम ऑब्जेक्टिव मल्टीपल चॉइस वाला क्वेश्चन की तैयारी करते हैं, अतः कुछ आइडिया भी हमको होना चाहिए उत्तर निकालने का। मेथड तो रहेगा ही रहेगा, वो तो हम पढ़ाएंगे ही पढ़ाएंगे। देखो अगर यहाँ पे हम इसको बनाएंगे तो हम कैसे बनाएंगे, यहाँ पे चार और दो छह हुआ, यहाँ पे पांच और तीन आठ हुआ, आठ सौ चौदह मतलब पांच, है ना। अब किसका पांच आता है, इसका छह आया ये मेरा उत्तर नहीं होगा, इसका पांच आया ये उत्तर हो सकता है, इसका चार आया ये उत्तर हो सकता है, इसका चार आया ये उत्तर हो नहीं होगा, यानी कि मेरा उत्तर कौन होगा, बी होगा। मैं क्या बता दिया, मैं क्या समझा दिया, वही बात का डिस्कस यहां पे हम करने वाले हैं। तो चलो भैया हम शुरू करते हैं c9 method का कंसेप्ट। अगर कोई संख्या दे दे, मान लो यहां पे आठ एक तीन चार पांच, है ना, यहां पे दे दे सात दो, ठीक है। तो सबसे पहले आप सीखेंगे इसको सिंगल डिजिट में कन्वर्ट करना, सिंगल डिजिट में इसका मान क्या होगा इसको हम सीखेंगे, ठीक है।
चलो अब यहां पे ध्यान देना, गौर से समझना। सी नाइन कहता है कि सबसे पहले इसको सिंगल डिजिट में बदलने आना चाहिए। इसके लिए क्या करोगे, ये सारे अंक को जोड़ोगे, जैसे आठ प्लस एक प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच प्लस सात प्लस दो, अगर इसको जोड़िएगा तो हो जाएगा नौ तीन बारह, बारह चार सोलह, सोलह पाँच इक्कीस, इक्कीस सात अट्ठाईस दो तीस। पुनः दो अंक आ गया, पुनः इसको जोड़ो, तीन प्लस जीरो यानी कितना आ गया तीन, यानी इसको अगर सिंगल डी निकालेंगे तो तीन आएगा। लेकिन आप ऐसे नहीं करेंगे, करेंगे क्या तो याद रखिए नौ का मतलब जीरो और जीरो का मतलब नौ, आप याद रखेंगे कैसे होता है, सारे बात आपको बताएंगे। नौ का मतलब जीरो, जीरो का मतलब नौ, अपनी सुविधा के अनुसार रखकर कैलकुलेशन करिएगा। कहने का मतलब मेरा ये है, यहां पर देखो, ठीक है, इसको हम ऐसे जोड़ते हैं, आठ एक नौ, नौ मतलब जीरो, पांच चार नौ, नौ मतलब जीरो, सात दो नौ, नौ मतलब जीरो, क्या बच गया भैया, तीन बच गया। यानी कोई भी संख्या को सबसे पहले आपको सिंगल डिजिट में बदलने आना चाहिए। कहने का मतलब मेरा यह है कि अगर कोई संख्या दे दे, जैसे मान लो पांच चार तीन दो छह आठ, इसको सिंगल डिजिट में बदलना है। आपको बता दिए हैं नौ मतलब जीरो और जीरो मतलब नौ, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो कैसे बदलोगे, पहले इसको सीखें हम। तो कहेंगे यहां पे गौर से समझिएगा, पांच चार नौ मतलब जीरो, छह तीन नौ मतलब जीरो, आठ दो दस, दस आया तो दस को पुनः इसका अंक को जोड़ देना, कितना आ गया, एक आ गया। हमें लगता है ये बात आप समझ गए होंगे, ठीक है। ये नौ मतलब जीरो हम क्यों करते हैं इसके बारे में बताएंगे, यहां पे ध्यान दीजिए। अगर आपसे कोई कह दे पांच छह आठ चार, एक संख्या ऐसा ही मैंने ले लिया, आपसे हम बोले कि इसको मैं नौ से भाग दो, इसमें नौ से भाग दो, चलो भैया भाग देते हैं, नौ शका चौवन कितना आया भैया, तो कहिएगा दो आया, आठ नौ तिया सत्ताईस कितना आ गया, तो कहोगे एक, फिर चार, क्लियर है, फिर एक बार लगेगा नौ, शेष कितना आ गया, पांच आ गया, कितना शेष आ गया, पांच आ गया। अब गौर फरमाइएगा यहां पे, अगर ये संख्या का, अगर ये संख्या जिसमें भागा दिए, अगर इसका आप सिंगल डिजिट निकालते तो कितना आता, गौर से देखिए यहां पे छह पांच ग्यारह, ग्यारह ग्यारह मतलब दो, ग्यारह मतलब दो, और आठ दस, दस मतलब एक, एक का चार कितना आता, पांच आता। इसका सिंगल डिजिट अगर आप निकालते तो कितना आता, पांच आता। सिंगल डिजिट किसी भी ढंग से आप निकाल सकते हैं। सिंगल डिजिट निकालने का मतलब हुआ इसको अंक को मैंने जोड़ा, पांच छह आठ चार, इसका अंक को मैं जोड़ रहा हूं, छह पांच ग्यारह आठ उन्नीस चार तेईस, तेईस का मतलब फिर जोड़ दिए तीन अदू पांच, कितना आ गया, पांच आ गया। तो इसका जो सिंगल मान आया पांच, वही इसका शेष आता है। यानी यानी कोई भी संख्या में नौ से भाग देने पर शेष वही आएगा, नौ से भाग देने पर शेष वही आएगा जो इसका सिंगल डिजिट मान आएगा, जो इसका सिंगल डिजिट मान आएगा। यानी अगर इसका सिंगल डिजिट मान जीरो आ गया तो हम कहेंगे कि वह संख्या नौ से कट जाएगा, तो हम कहेंगे कि वह संख्या जो है नौ से कट जाएगा। जैसे देखो अगर यहां पे दे दे आठ तीन छः एक, ठीक है। अब इसको मैं अगर हम नौ से भागा देंगे तो ये कटेगा ही नहीं कटेगा। तो यहाँ पे सिंगल डिजिट पता करके भी तुम बता सकते हो। देखो आठ एक नौ मतलब जीरो, सौ तीन नौ मतलब जीरो, इसका सिंगल डिजिट मान कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, यानी कि नौ से भाग देने पे संख्या पूरा पूरा कट जाएगा। देखो नौ आठ बहत्तर, नौ नमा इक्यासी, नौ नमा क्या होगा इक्यासी, क्लियर है भैया। ये आ गया दो छः, फिर नौ दूनी अट्ठारह, ये आ गया आपका कितना आ गया तो आठ आ गया, फिर एक, फिर नौ नमा इक्यासी, शेष कितना आया जीरो। बात समझ में आ गया होगा है ना कि नौ को हम जीरो क्यों बोलते हैं। तो याद रखिएगा अपने अनुसार इस तरीका से बनाएंगे तो नौ का मतलब जीरो होगा और जीरो का मतलब क्या होगा, नौ होगा। तो ये दो बात आपने सीख चुका, पहला सिंगल डिजिट मान निकालना, दूसरा नौ मतलब जीरो या जीरो मतलब नौ करना, ठीक है। अब यहां पे बात करते हैं कि इसका यूज कहां कहां पे होता है। तो चाहे वो जोड़ की बात करे, घटाव की बात करे, गुना की बात करे या भाग की बात करे, ये चारों में से किसी भी बात करे तो वहां पे सी नाइन का हम यूज कर सकते हैं। और जितना भी मैथ है, जितना भी, चाहे एवरेज हो, रेशियो हो, परसेंटेज हो, सी आई हो, कंपाउंड इंटरेस्ट, चक्रवृद्धि ब्याज, साधारण ब्याज, कोई भी चैप्टर हो, सब में कैलकुलेशन आता है या कैलकुलेशन जोड़ घटाव गुना भाग से ही बनता है। अतः कैलकुलेशन को कम करने के लिए ये बहुत ही आपके लिए कारगर साबित होती है, ठीक है। अब यहां पे ध्यान दीजिए, जैसे अगर यहां पे दे दे मान लो पैंतीस या तेईस प्लस यहां पे दे दे छियालीस, क्लियर है भाई। अब इसको जोड़ोगे तो क्या आएगा, छह और तीन नौ आएगा, चार और दो छह आएगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा देखिए, इसका सिंगल डी निकालते तो कितना आता, पांच आता, इसका कितना आता छह चार दस यानी कि एक आता। पुनः इसको अगर हम ऐड करते तो कितना आता, छह आता। इधर जो योगफल निकाले थे उसका सिंगल डी देखिए तो नौ मतलब जीरो कितना आ रहा है छह, क्या दोनों सेम है क्या, तो कहिएगा हाँ बिल्कुल सेम है। यानी संख्या को सिंगल डिजिट से कैलकुलेट करने पर वही आंसर आएगा जो इसको योगफल का आएगा, ठीक है। इतना ही नहीं, अगर ये घटाव होता, सपोज मान लो यहां पे दे दिया होता कि छियालीस माइनस तेईस, छियालीस माइनस तेईस घटाते तो आपको आ जाता तेईस, आता कि नहीं आता। अब यहां पे गौर करो, इसका सिंगल डी निकालो तो छह चार दस मतलब क्या आया, एक आया, तीन अदू पांच मतलब क्या आया, तीन अदू पांच, इसका पांच आया। एक में से पांच को घटाओगे तो कितना आ जाएगा, माइनस चार आ जाएगा। सिंगल ये कभी भी माइनस में नहीं आता, माइनस में जब भी आवे तो उसको मैं नौ ऐड कर देना, ऐसे आगे भी हम बताएंगे। यानी इसका रिजल्ट कितना आ जाएगा भैया, पांच आ जाएगा। यहां से देखो तो कितना आया, पांच आया। क्या ये दोनों का, ये दोनों का सिंगल डिजिट सेम आया क्या, देखो तो, यानी इसका कैलकुलेशन जो आया था उसका भी सिंगल डिजिट पांच आया, इसका भी क्या आया, पांच आया। इतना ही नहीं, अगर गुना की बात कर दे, अगर गुना की बात कर दे, मान लो छियालीस गुना तेईस कहा होता, ठीक है, छियालीस गुना तेईस कहा होता, क्लियर है, तो कितना आता, तो कहोगे छत्तीस अठारह के आठ बाकी एक, बारह दूनी चौबीस एक पच्चीस के पांच बाकी दो, चार दूनी आठ दस इतना आता। क्या यहाँ पे देखते हैं चेक करके इसको, यहाँ पे गौर करोगे तो छह चार दस मतलब क्या आ गया, एक आ गया, तीन दो पांच आ गया। अगर इसको गुना करोगे तो कितना आ जाएगा भैया, पांच आ जाएगा, हाँ या ना। उधर देखो तो, तो उधर देखें तो आठ पांच तेरह मतलब चार चार एक पांच, इधर भी कितना आ गया भैया, पांच आ गया। अब क्या बिल्कुल दोनों समान आ गया? हाँ बिल्कुल समान आ गया। अगर भाग की बात करें यानी जोड़ पर भी देख लिए, घटाव पर भी, गुना पर भी, भाग का भी ये लागू होती है, लेकिन हम सारा चीज एक बार ना बताएंगे, है ना, आगे बताएंगे कुछ कंसेप्ट डेवलप हो जाने के बाद कि भाग पर जैसे कि पंद्रह बटा सात की अगर बात करें तो यहाँ पे भी सिंगल डिजिट हम कैसे लगाएंगे उसकी बात हम करेंगे, लेकिन थोड़ा सा रुक कर आगे करेंगे, ठीक है। तो ये बात तो हमको समझ में आ गया कि सिंगल डिजिट से एक चीज तो क्लियर हो गया कि जो रिजल्ट का सिंगल डिजिट आएगा वही इसको कैलकुलेशन करने पर भी आएगा। तो इसका यूज करके हमसे क्वेश्चन, है ना, कैसे क्वेश्चन में यूज करके हम अपना आंसर निकालते हैं, अब इसकी बात करते हैं, ठीक है। कैसे क्वेश्चन में इसका यूज करके आंसर निकालते हैं उसकी बात करते हैं। वो बताने से पहले एक बार और आपको हम बता देंगे, यहाँ पे आपसे जानना चाहेंगे कि सिंगल डिजिट क्या आप निकाल लीजिएगा, हाँ या ना। तो बताइए इसका सिंगल डिजिट क्या होगा। सर ऐप में स्क्रीनशॉट नहीं होता, नहीं होता भैया, है ना, वो सिक्योरिटी रीजन है ना स्क्रीनशॉट कर सकते हैं और ना ही आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अब बताओ यहाँ पे इसका सिंगल डिजिट क्या होगा। जितने भी विद्यार्थी देख रहे हैं मेरे क्लास को, है ना, प्लीज कमेंट देके बताएंगे आप सीखे या नहीं सीखे, क्योंकि यही बेस है, यही बेस है। जब एग्जाम्पल कराएंगे तो आपको बहुत ही अलग ढंग का महसूस होगा। तो पहले बताइए इसका सिंगल डिजिट क्या होगा। शे आएगा, है ना, विवेकानंद, अंशु, सुनील, बबलू सबका शे आया, बिल्कुल। कैसे निकाल है गौर करिएगा, नौ मतलब जीरो और जीरो मतलब नौ, ये पहले आपको बिल्कुल कंप्लीट होना चाहिए। पांच चार नौ जीरो हटा दो, छह तीन नौ जीरो हटा दो, तीन एक चार और दो छह, कितना आ जाएगा भैया, छह आ जाएगा। यहां तक किन्हीं को दिक्कत नहीं है, ठीक है। या फिर इसको जोड़ के भी कर सकते हैं, ध्यान रहे, पांच चार नौ मतलब जीरो, छह नौ मतलब जीरो, इसको जोड़ के भी कर सकते हैं। अगर रहे दो चार छह सात पांच एक, है ना, इसका सिंगल ही बताइए तो थोड़ा सा, है ना, चेक हो जाए, क्योंकि हम मैथ को ऐसा पढ़ेंगे कि दोबारा मैथ हमको पढ़ने की आवश्यकता ना पड़े, ठीक है। अतः आराम से रिलैक्स में पढ़ेंगे क्योंकि ये फाउंडेशन कोर्स है। तो बताइए इसका सिंगल डिजिट क्या होगा, जल्दी में आंसर दीजिए। इसका सिंगल डिजिट सात, अंशु का सात आया, और लोग बताइए। हाँ बिल्कुल, ज्ञानचंद सात। गौर से देखिए, अगर गौर से देखिएगा यहाँ पे तो पांच चार नौ जीरो हो गया, छह दो आठ एक नौ जीरो हो गया, कितना बच गया भैया, सात बच गया। क्लियर है, बिल्कुल सही है। तो चलिए सीधे आते हैं यहाँ पे क्वेश्चन पे। अब हम सीधे आते हैं क्वेश्चन पे। अगर क्वेश्चन होगा तो आप कैसे बनाएंगे इसको, इस पर हम विचार करते हैं। अगर ये क्वेश्चन को गौर से देखोगे, पहला क्वेश्चन को, तो हमको तो बनाने के लिए दिया गया है कि तीनों को गुना करने के बाद रिजल्ट क्या आएगा, ये मेरा क्वेश्चन है। लेकिन क्या सिंगल डिजिट से हम बना सकते हैं, गौर करिएगा, पहले समझ लीजिए।
सिंगल आठ पांच तेरह, तेरह मतलब क्या होगा भैया, चार होगा, ठीक है। नौ मतलब जीरो कितना हो गया, ये छह हो गया। यहां देखो छह अदू आठ हो गया। अगर इसको गुना करोगे तो छह चौ चौबीस, चौबीस ऐसे लिखा जाता है, चौबीस का मतलब क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा। तो छह चौ चौबीस, चौबीस मतलब छह, छह अठे अड़तालीस, अड़तालीस का मतलब आठ चार बारह मतलब कितना होगा, तीन होगा। यानी जो भी मेरा रिजल्ट आवेगा उसका सिंगल डिजिट मान तीन होने वाला है। गौर करिएगा मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि इसका जो भी रिजल्ट ए बी सी डी जो भी इसका बेटा बेटी रहा होगा उसका सिंगल डिजिट तीन आना है। तीन के अलावा अगर कोई और आता है तो वह उसका आंसर नहीं होगा। ये तीन के अलावा कोई और आता है तो वह उसका उत्तर नहीं हो सकता। देखा जाए यहां पे तो पांच चार नौ मतलब जीरो, छह तीन नौ मतलब जीरो, चार दो छह, क्या इसका ये रिजल्ट हो सकता है? तो कहेंगे कोई भी जन्म में नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि इसका तो रिजल्ट का सिंगल डिजिट तीन आना है, ये आ गया छह आ गया। यहां पे गौर करोगे तो पांच चार नौ मतलब जीरो, छह तीन नौ मतलब जीरो आ रहा है चार, क्या ये इसका रिजल्ट हो सकता है? तो कहेंगे कतई नहीं हो सकता है, क्योंकि इसका रिजल्ट का तो सिंगल डिजिट तीन आना था, आ गया है चार। आगे देखो पांच चार नौ मतलब जीरो, यहां पे देखो छह एक सात दो नौ मतलब जीरो कितना आया तीन, तो क्या ये इसका रिजल्ट हो सकता है? तो हम अभी नहीं बताएंगे, क्योंकि तीन किसी और का भी आ सकता था, तीन किसी और का भी आ सकता था। अतः बिना ये ऑप्शन को चेक किए हुए ये कहना गलत होगा कि यह इसका रिजल्ट है। हाँ हो सकता है, यहां पे क्या बोलेंगे भैया, हो सकता है, हो सकता है, अभी तक क्लियर नहीं हुआ है। बात को समझिएगा, मेरी एक एक बात को समझिएगा। आगे अगर यहां पे हम बात करूं इस क्वेश्चन का, तो चार पांच नौ छह तीन नौ जीरो हो गया, तीन दो पांच, क्या ये इसका उत्तर हो सकता है? तो कहेंगे नहीं, क्योंकि इसका रिजल्ट का सिंगल तो तीन आना था, आ गया है पांच, ये भी इसका उत्तर नहीं हो सकता। प्रश्न का निर्देश ही होता है कि दिए गए प्रश्न का चार वैकल्पिक उत्तर दिया गया है, उसमें से एक सही है। तो तुम ही बताओ, अगर तीन को तुम गलत काट दोगे, तीन को तुम गलत काट दोगे तो क्या बचेगा क्या, वो सही बचेगा क्या? तो बिल्कुल सही बचेगा। इसके आधार पर उत्तर करते हैं। बहुत सा भाई को लग रहा होगा, बहुत सा विद्यार्थी को लग रहा होगा कि सर अगर ये तीन दो गो ऑप्शन में आता, यानी ये पांचवा ऑप्शन में हम बना देते, है ना, मान लो कुछ भी बना देते, यही मान लो बना देते तीन चार पांच दो सौ एक, है ना, तो इसको भी सिंगल आप निकालते तो वही आता पांच चार नौ मतलब जीरो, छह तीन नौ मतलब जीरो, तीन ही आता। तो ऐसा स्थिति में हम क्या करते? तो ऐसा स्थिति में दोस्त यहाँ पे हम, है ना, इकाई अंक को चेक करते, ठीक है। किसको चेक करते? आपके मन में स्वाभाविक है ये बात चलेगा, बहुत सारा प्रश्न आपके मन में चलेगा, सारा का उत्तर यहां पे हम मिल जाएंगे, और जो अभी नहीं मिलेगा वो क्लास चलते चलते आगे मिलेगा, क्योंकि सारी चीज एक ही साथ दिया नहीं जा सकता है, धीरे धीरे आपको डेवलप होगा। इस बात को समझिएगा। यानी क्यों वाला जो प्रश्न है अभी कुछ समय तक आप दबाए रखिए, क्यों हुआ ऐसा होता तो क्या होता, अरे भैया हम ही नहीं होते तो क्या होता, बात को समझिए। तो यहां पे अगर ऐसा स्थिति आ जाता कि दो ऑप्शन में तीन तीन हमें दिखाई दे देता, तब हम क्या करते? तो यहां पे गौर करिए, ऐसा स्थिति में एक ही ऑप्शन मेरे पास था कि इसका ये वाला उत्तर हुआ था, इसका कितना अंतिम में छह है, इसका अंतिम में कितना है एक है, तो यहां पे थोड़ा सा कैलकुलेशन कर लेना होता।
छह दूनी बारह, बारह का मतलब दो, दो अठी सोलह का मतलब छह, यानी जो भी उत्तर होगा उसके अंत में छह रहेगा। यहां पे देखो इसको अंत में एक था, ये मेरा उत्तर नहीं हो सकता। और भी तरीका है जो आगे हम बताएंगे। बात आ रहा है समझ में? और सर अगर तीन दो में लो, आ ही गया कमेंट्स में नेहा, है ना, ये सब अभी कमेंट्स मत करिएगा, है ना। और सर अगर दो में तीन रहता तो क्या करता, आपके सामने तीन लाके मैंने दिखाया। और भी तरीका है, हम बताएंगे। मैथ एक मेथड से नहीं बनता, ध्यान रखिएगा। कभी भी मैथ सीख रहे हैं तो पल भर में हम लोग का इंसान ना है, इंसान का सबसे बड़ी गुण यही होता है कि हम चाहते हैं जितना जल्दी टोटल के टोटल चीज क्लियर हो जाए। तो भैया मैथ में धीरे धीरे आपको ये डेवलप होना है, ये ध्यान रखिएगा। पहले बुरी तरह से बात को समझ लीजिए। चौदह क्यू, क्या यहां पे लिखा हुआ है भैया, चौदह का क्यू। अब यहां पर देखो चौदह का क्यू अगर यहां पे दिया है तो चार एक पांच, इसको हम लिख सकते हैं पांच का क्यू। पांच का क्यू का मतलब क्या होगा, पांच गुने पांच गुने पांच होगा। पाँच पच्चे पच्चीस, पच्चीस का मतलब क्या होगा, सात, सात पच्चे पैंतीस का मतलब क्या होगा, आठ होगा। यानी इसका सिंगल डिजिट कितना होगा, आठ। पहले छोटा छोटा एग्जाम्पल लेकर आपको समझा रहे हैं, उसके बाद उसके बाद आपके बीच हम एग्जाम्पल डिस्प्ले करेंगे, टेंशन मत लीजिए। उसके बाद आपके बीच एग्जाम्पल डिस्प्ले करेंगे, कुछ इस ढंग का एग्जाम्पल डिस्प्ले करेंगे। ऐसा एग्जाम्पल होगा जो एसएससी सीजीएल में आया हुआ है, ये एग्जाम्पल होगा। यहाँ पे गौर देखो, ये भी एग्जाम्पल को यहाँ पे देख सकता है तुम। इसको भी हल हम सी नाइन से ही करने वाले हैं, इसका भी हल सी नाइन से हम करने वाले हैं। अतः आप टेंशन नहीं लेंगे, आप टेंशन नहीं लेंगे। एक बार में पूरा मैथ नहीं होता, समझ रहे हैं बात को मेरी? ये क्यों बता रहे हैं, क्योंकि विद्यार्थी हर बार आ जाते हैं, हमको लगता है कि ये क्वेश्चन तो कैसे बनाते, वो रहता है तो ऐसे कैसे बनाता इसको, ऐसे अगर ये तरीका ना होता तब कैसे बनाते, है ना। बात समझ में आ रही है ना? चलो, इसलिए स्टेप बाय स्टेप सीखने का हम प्रयास करेंगे। कहां थे हम लोग भैया? यहां पे थे इस क्वेश्चन में। यहां पे गौर करिएगा तो इसका सिंगल डी निकालिएगा तो चार का मतलब पांच हुआ, पांच का क्यू करोगे पांच गुना पांच गुना पांच, पाँच पच्चे पच्चीस मतलब सात, सात पच्चे पैंतीस मतलब आठ, कितना आया भैया आठ। यानी वही आपका आंसर होगा जिसका माने जो भी इसका आंसर होगा, जो भी इसका आंसर होगा उसका सिंगल डी क्या रहने वाला है, आठ रहने वाला है। अगर आठ के अलावा कोई और आता है तो वह मेरा आंसर नहीं हो सकता। देखते हैं, पांच चार नौ मतलब जीरो, चार दो छह, ये मेरा उत्तर कतई नहीं हो सकता। हो सकता है क्या? बिल्कुल नहीं हो सकता। यहां देखो है ना, तो कहोगे छह दो आठ चार बारह मतलब तीन चार तीन सात, ये भी मेरा उत्तर नहीं हो सकता। यहां देखो सात दो नौ मतलब जीरो, चार चार आठ, ये भी मेरा उत्तर हो सकता है, होगा नहीं, अभी नहीं कर सकते हैं, स्पष्ट नहीं कर सकते हैं। आठ दो दस मतलब एक, चार पांच चार नौ मतलब जीरो, ये मेरा उत्तर कतई नहीं हो सकता। अगर चार में से तीन गलत हो गया तो चौथा ऑप्शन मेरा क्या होगा भैया, सही होगा। क्लियर है? बात समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? यस या नो कमेंट्स करके बताइएगा। यस या नो, मेरी बात समझ में आप लोग को आ रहा है? सर थोड़ा आराम से पढ़ाइए, हम बिल्कुल आराम से ही पढ़ा रहे हैं, है ना।
बताओ समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, इस क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? प्रैक्टिस नहीं करना है भैया, आपको सीखना है, अभी आपको सीखना है, प्रैक्टिस मत करिए। प्रैक्टिस करने के लिए असाइनमेंट आपको मिल जाएगा, असाइनमेंट मिल जाएगा, घर पे आराम से बैठ के बनाइएगा। इस क्वेश्चन को देखो, अगर इसका हल करना चाहे तो हम कैसे करेंगे, यहां पे ध्यान दीजिएगा। कहिएगा आप तो कहिएगा सात दो नौ मतलब जीरो, आठ तीन ग्यारह मतलब क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, क्लियर है। तीन दो पाँच एक छह हो जाएगा ये। यहां पर देखो नौ मतलब जीरो क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। यहां पर देखो पांच और नौ मतलब जीरो क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। नौ मतलब जीरो, नौ मतलब जीरो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। हमें भाट का मान निकालना है, ठीक है। अब यहां से आओ, यहां से तो आठ दो दस में से छह गया चार, क्या आ गया भैया चार। गौर से देखो यहाँ पे आठ दो दस, दस में से छह गया चार, चार हो गया। और ये वाला इधर आएगा तो क्या होगा, माइनस का प्लस का एक, माइनस एक है तो यह प्लस का एक, यानी आपका रिजल्ट क्या आएगा, पांच आएगा। आएगा कि नहीं आएगा, यानी वही आपका उत्तर होगा जिसका सिंगल डिजिट क्या रहा होगा, पांच रहा होगा। अब यहां पे चेक करके देख लेते हैं, यहां पे चेक करते हैं, दो तो चार तिया बारह, बारह मतलब क्या होगा, तीन। क्या ये उत्तर आपका हो सकता है? कतई नहीं हो सकता है। यहां पर देखो चार तीन सात दो नौ मतलब जीरो, क्या ये उत्तर आपका हो सकता है? तो कहेंगे नहीं, बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि इसका रिजल्ट जो भी आएगा ना उसका सिंगल डिजिट पांच होना है। क्लियर है। अब यहां देखो, यहां पे देखते हैं तो चार दो छह चार दस मतलब एक चार पांच, क्या ये उत्तर इसका हो सकता है? तो कहेंगे बिल्कुल, है ना, कंफर्म नहीं कह सकते लेकिन हो सकता है। आगे देखो यहां पे पांच और नौ मतलब जीरो, चार और दो छह, क्या ये उत्तर हो सकता है? तो कहेंगे कतई नहीं होगा। अगर ये चारों में से तीन गलत हो गया तो चौथा ऑप्शन अपने आप क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ये दिमाग में अभी मत लाइए कि अगर सर पांच किसी और का रहता तो क्या होता, हम देख लेंगे उसको आगे, अभी नहीं देखेंगे उसको। अब यहां पर देखो इस क्वेश्चन को, है ना, प्रैक्टिस मेन काम करेगा दोस्त। क्लास के पहले हम इसको इसलिए बता देते हैं ताकि जब हम चैप्टर पढ़ाएं तो धीरे धीरे इसका वहां पे यूज आप करते रहें और इसका आदत पड़ जाए आपको। अब यहां पे ध्यान दीजिएगा, यहां पे अब यहां पे देखिएगा तो कहता है कि इसका मान क्या होगा, भाट का मान आपको निकालना है, ठीक है। यहां पे देखोगे तो पांच छह छह बारह मतलब क्या होगा, तीन होगा। बात को समझिएगा, जितना फास्ट निकालने की क्षमता आप में आ जाएगा उतना ही बेटर हो जाएगा। एक का दो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। यहां पर देखो तीन तिया नौ मतलब क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। सात सात चौदह मतलब क्या हो जाएगा, पांच हो जाएगा। दो दो चार हो जाएगा ये। अब यहां पर देखो एक एक दो हो जाएगा ये। क्लियर है, यहां तो किन्हीं को दिक्कत। अब देखो तीन दो तीन दूनी छह, कितना हो गया छह, छह ये हो गया आपका जीरो। क्लियर है, तो तीन दूनी छह और चार दस हो गया। फिर से देखना, तीन दूनी छह, छह घटाब जीरो, छह ही रह जाएगा। छह प्लस चार कितना हो गया, दस। दस का मतलब क्या होगा, एक होगा। बराबर हम कह सकते हैं भाट गुना दो, भाट गुना दो। क्लियर है। फिर से यहां पे आप देखोगे तो देख सकता है इसको, एक बार और आपको इसको बता दूं, दस का मतलब एक होता है। यहां पे देखो तीन दूनी छह, छः, छः और चार कितना हो गया दस, दस मतलब एक भी लिख सकते हैं, बराबर हो जाएगा भाट गुना दो, होगा कि नहीं होगा। ऐसे आगे जब हम सिखाएंगे आपको तो हम बताएंगे कि भाट बराबर एक बटा टू आएगा, भिन्न में आएगा तो कैसे कैलकुलेशन करेंगे। नीचे दो होता है तो ऊपर पांच कर देते हैं, जिसका पांच आएगा वह मेरा उत्तर हो जाएगा। लेकिन अभी नहीं, अभी नहीं इस बात को हम बताएंगे, एक दो क्वेश्चन करने के बाद हम इस पर चर्चा करेंगे भिन्न वाला पर। अभी वर्तमान में है ना इसी के इसी रूप में इसको बनाना सीखें, इसी रूप में, ठीक है। यानी भाट का मतलब ये भाट है आपका, यही आपका भाट है, यही आपका भाट है, है ना। मतलब वही उत्तर आपका होना है जिसको मैं भाट से गुना करने पर एक आवे, भाट से भाट में दो से गुना करने पर एक आवे। यानी भाट पूछा गया जो है आपका, ये भाट जो पूछा गया है वह यही है, है ना। भाट में अगर हम दो से गुना करेंगे तो एक आएगा, यानी इसमें अगर हम दो से गुना कर देना, दो से गुना कर देना तो क्या आना चाहिए, एक आना चाहिए, वही मेरा उत्तर होगा। अब यहां पर देखते हैं क्रिया करके, इसको पहले देखते हैं क्या होगा। पांच और नौ मतलब जीरो, पांच दिन आठ सौ पंद्रह, पंद्रह मतलब छः, छः दूनी बारह मतलब तीन, है ना। दो से यहाँ पे गुना कर रहे हैं, कितना आएगा तीन, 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 हमको आना चाहिए कितना, एक आना चाहिए, ये मेरा आंसर नहीं होगा। पांच चार नौ मतलब जीरो, सात दो नौ मतलब जीरो, चार एक पाँच, पांच दूनी दस, दस मतलब एक, एक आ रहा है भैया, एक आ रहा है, तो ये उत्तर हो सकता है। आगे इसको देखो, सात दो नौ मतलब जीरो, पांच चार नौ मतलब जीरो, दो, दो दूनी चार, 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 क्या होगा ये चार होगा। क्लियर है भैया, आना चाहिए था कितना एक। अब यहां पे आगे बढ़ो, ये भी मेरा उत्तर नहीं होगा, ये, ये हो सकता है। छह तीन नौ मतलब जीरो, है ना, छह पांच ग्यारह दो और दो चार, चार दूनी आठ, ये उत्तर नहीं हो सकता। यानी आपका उत्तर कौन होगा, ए होगा, बी वाला, ठीक है। अब यहां पे ध्यान देना, यहां पे ध्यान देना, इतना हम कैलकुलेशन नहीं करेंगे जब हम इसको सीख जाएंगे, जब पूरे कंसेप्ट को सीख जाएंगे तो इतना हमें कैलकुलेशन करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। यहां पे ध्यान देना थोड़ा सा, हम करेंगे क्या, हम करेंगे क्या, देखो यहां पे अगर हमें भाट का मान निकालना होता तो सबको पता है दो को फेंकोगे तो एक बटा टू होगा, नीचे दो होगा तो ऊपर से पांच से हम गुना कर देते हैं, मेरा रिजल्ट आ जाता है, जिसका पांच आएगा वह मेरा उत्तर होगा। यहां देखो पांच चार नौ मतलब जीरो, पांच तीन आठ सौ पंद्रह मतलब छः, ये मेरा उत्तर नहीं होगा। यहां देखो पांच चार नौ मतलब जीरो, है ना, सात दो नौ मतलब जीरो पांच, ये मेरा उत्तर हो सकता है। आगे देखो सात दो नौ मतलब जीरो, पांच चार नौ मतलब जीरो, कितना आया दो, ये मेरा आंसर नहीं हो सकता। छह तीन नौ मतलब जीरो, सौ पाँच ग्यारह, ग्यारह मतलब दो दो चार, ये मेरा उत्तर नहीं हो सकता। मेरा उत्तर क्या होगा, ये वाला होगा। लेकिन ये वाला जो कंसेप्ट है हम थोड़ा सा आगे बताएंगे, भिन्न वाला क्या मैंने किया हम आपको बताएंगे आगे, अभी नहीं, अभी नहीं, क्लियर है? आगे देखो, यहां पे नेक्स्ट क्वेश्चन को, ये वाला क्वेश्चन को देखो, ये वाला को। सबसे पहली बात, एक बात और यहां पे ध्यान दीजिएगा, जब हम सी नाइन का यूज करते हैं तो उसमें चाहे प्रतिशत की बात हो या दशमलव की बात हो, दशमलव दशमलव है ना, चाहे प्रतिशत की बात हो या दशमलव की बात हो, उसे हम इग्नोर कर देते हैं, उसको हम नहीं देखते, उसको हम इसमें नहीं देखते। बात को समझिएगा, चाहे परसेंटेज की बात करें या दशमलव की बात करें, उससे हम यहाँ पे है ना अनदेखा करके चलेंगे, अनदेखा करके चलेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, यहाँ पे देखो दशमलव है, दशमलव है, दशमलव है, नहीं है, दशमलव दशमलव है। यहां पर देखोगे तो यहां पे दशमलव दिखाई दे रहा है, यहां पे दशमलव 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 है। तो ये दशमलव को हम अनदेखा कर देंगे जब भी हम सी नाइन का यूज करेंगे तब। तो देखो दशमलव को छोड़ के कैलकुलेशन करते हो तो क्या आता है, नौ मतलब जीरो सौ एक सात, क्लियर है, आगे बढ़ो। नौ मतलब जीरो सौ एक सात, क्लियर है, आगे बढ़ो। चार एक पांच, दशमलव को नहीं देखना, दशमलव को भैया हमको नहीं देखना। चार एक पांच कितना आ गया, पांच। यहां देखो आठ दो दस मतलब क्या आ गया, एक आ गया। नौ मतलब जीरो सौ एक कितना आ गया, सात आ गया। बात आ रहा है समझ में? अब इसका कैलकुलेशन आप कर सकते हैं। कैलकुलेशन कैसे करेंगे, अब आगे देखो, सतसते उनचास, उनचास लिखते हो तो ऐसे लिखते हो, सीधे ये नौ को जीरो पर जाना, ठीक है, नौ को सीधे जीरो पर देना, तो सतसते क्या हो जाएगा, उनचास, उनचास मतलब क्या हो गया, चार हो गया। यहां देखो पापा चे पच्चीस, पच्चीस दो पांच यानी कितना हो जाएगा, ये सात हो जाएगा। यहां पर इसकी कैलकुलेशन तो करोगे तो सात एकम सात हो जाएगा। यहां पे इसको जोड़ना है, है ना, ए वाला ए वाला प्लस करना है, तो सात चार ग्यारह, ग्यारह का मतलब क्या होगा, दो माइनस सात, दो माइनस सात कितना आ गया, माइनस पांच। बात आया समझ में? अब यहां पे समझना, हम सीख रहे हैं अभी, ये ध्यान रहे, अभी सीख रहे हैं, बनाने का प्रयास मत करिए, समझने का प्रयास करिए। यहां पे मैंने देखा इसका कितना आया, सात सात चौदह, सात सत्ते उनचास, उनचास मतलब चार, पापा छे पच्चीस, पच्चीस मतलब सात, यहां पे एक गुना सात कितना आ गया, सात। ये दोनों को जोड़ना था, सात चार ग्यारह, ग्यारह मतलब दो, घटाव सात करना था, ठीक है। ऐसे ग्यारह में से सात घटाते तब भी आपका चार आ जाता, नहीं आ जाता ना, सात चार ग्यारह में से सात गया चार, रिजल्ट कितना आता, चार आता। हम ये भैया बता रहे हैं, यहाँ पे कुछ सिखाने का मनसा था इसीलिए ऐसे हमने किया। यहाँ पे आप सीधे कर सकते थे, सात चार ग्यारह माइनस सात यानी कि कितना आ जाएगा आपका, चार आ जाएगा, है ना। लेकिन मैंने क्या किया, सात चार ग्यारह मतलब दो पढ़ लिया, दो पढ़ लिया और दो घटाव मैंने सात कर दिया, रिजल्ट कितना में आ गया, माइनस में आ गया। तो याद रखना कभी भी सिंगल डिजिट माइनस में नहीं आता, माइनस में नहीं आता। अगर माइनस में आ जाए, अगर माइनस में आ जाए तो कुछ नहीं करना, उसमें प्लस नौ कर देना, ठीक है। अगर माइनस में आ जाए तो कुछ नहीं करना, उसमें क्या कर देना, प्लस नौ कर देना। जो ही प्लस नौ कर दोगे तो आपका रिजल्ट कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। गौर से देखो, ये वाला चार, ये वाला चार, दोनों एक ही आया क्या, तो कहेंगे बिल्कुल एक ही आया। बात को समझिएगा, क्लियर है, समझ में आ गया। चलो अब यहां पे ये बात हम समझ गए होंगे। नौ मतलब जीरो, छह एक सात, सात गुना सात कितना होगा? उनचास। यहां पर देखो मौखिक करने का प्रयास करते हैं थोड़ा सा। नौ मतलब जीरो, सौ एक सात, सात गुना सात कितना? उनचास। उनचास का मतलब क्या हो गया? ये चार हो गया। यहां पर देखो ये गुना ही है तो पच्चीस पच्चीस मतलब क्या हो जाएगा? सात हो जाएगा। यहां पर देखोगे आठ दो दस यानी कि एक, नौ मतलब जीरो सात कितना आ जाएगा? सात आ जाएगा। अब यहाँ पे ये वाला सात से वाला सात कट जाएगा, कितना बच गया आपका? चार बच गया। यानी किसी भी ढंग से कैलकुलेशन करोगे तो आपका रिजल्ट वही आना है। वास्तव में अगर इस क्वेश्चन को देखा जाए तो यह यूज ऑफ अलजेब्रा का क्वेश्चन है, यानी इसको बनाने का बेसिकली जो तरीका हमारे पास होता वो ये होता कि इसको हम ए मान लेते, इसको हम बी मान लेते, ठीक है। तो A square plus B square minus two A B के फॉर्म पर ये टूट जाता, लेकिन वैसे फिलहाल हमको नहीं करना, हम सी नाइन सीखने की बात कर रहे हैं, ठीक है। चलो तो इसको फिलहाल छोड़ो, यानी यहां तक आ गया, क्लियर बात हो गया कि वही मेरा रिजल्ट होना है जिसका नौ आना है, है ना। नौ के अलावा कोई आएगा वह मेरा कतई रिजल्ट नहीं हो सकता। चलो देखते हैं, सात चार ग्यारह मतलब दो छः आठ, आठ चार बारह मतलब तीन, ये मेरा उत्तर कतई नहीं हो सकता। आगे देखो आठ चार बारह मतलब तीन सौ नौ, नौ मतलब जीरो, कितना आ गया? चार, ये मेरा आंसर हो सकता है। आगे देखो नौ मतलब जीरो, सौ चार दस, एक चार पाँच, ये मेरा उत्तर कतई नहीं हो सकता। क्लियर है भैया? यहां पर देखोगे तो आठ दो दस, दस मतलब एक, सौ एक सात दो नौ मतलब जीरो, ये भी मेरा उत्तर कतई नहीं हो सकता। तो ऑप्शन में तीन कट गया तो जो बचा वो क्या होगा? मेरा सही उत्तर होगा। हमें लगता है ये बात आपको समझ में आ रहा होगा। क्लियर है भाई? क्लियर है? यहां तक किन्हीं को दिक्कत थोड़ा सा कमेंट्स करके बताइए। हम थोड़ा फास्ट बता रहे हैं क्या? फास्ट बता रहे हैं क्या? एक विद्यार्थी लिख रहे हैं कि सर आप मैथ शुरू से पढ़ा रहे हैं, अरे भैया आज मैथ का स्टार्टिंग हुआ है तो हम क्या करें। देखो मैथ का स्टार्टिंग में हम पहला कंसेप्ट मेरा होता है सी नाइन। सी नाइन हम इसलिए बताते हैं ताकि आगे जब हम मैथ को पढ़ाएं तो वहां पे इसका यूज कर सके, क्योंकि जोड़ घटाव गुना भाग दशमलव का प्रतिशत का सब में आना है, अतः इसको स्टार्टिंग में हम बता लेते हैं। ठीक है भाई, क्लियर है? नो समझ में नहीं आ रहा है? हाँ या ना? नो प्रॉब्लम, नो प्रॉब्लम, बढ़िया सर। चलो सर टाइम आपका यही रहेगा। हाँ भैया दो बजे टाइम तो पहले ही दे दिए हैं आप लोग को ना, जब टाइम आपको भाई पहले दे दिए हैं तो टाइम बदलेगा कैसे? वैसा अगर विकट स्थिति कभी आ गया तो टाइम बदला जा सकता है। ठीक है सर, थोड़ा फास्ट बोल रहे हैं, सब ठीक है। फास्ट इसलिए बोल रहे हैं कि थोड़ा सा उबिए नहीं। चलो हम इस क्वेश्चन को अब देखते हैं। ये भी आपको देखा जाए, गौर से देखना है ना, दशमलव जब भी आपको आए ना, दशमलव जब भी आए तो दशमलव को इग्नोर कर देना, दशमलव को देखना ही नहीं तुम। तो क्या दिखाई देगा? पांच गुना पांच पच्चीस, पच्चीस का मतलब कितना होगा? सात होगा। ठीक है, यहां क्या दिखाई देगा भैया? गुना है ये, तो पांच दो सात पच्चीस पैंतीस मतलब आठ दिखाई देगा। और नीचे कर लें इसको थोड़ा सा, चलो यहां पे आपको क्या दिखाई देगा, यहां से यहां तो पांच चौ बीस यानी कि दो दिखाई देगा। क्लियर है। यहां आपको क्या दिखाई देगा तो कहोगे सात पांच बारह मतलब तीन पांच पंद्रह मतलब तीन दिखाई देगा, ये दिखाई देगा। अब इसको हल करोगे है ना, ये सबको जोड़ना है तो आठ सात पंद्रह, पंद्रह मतलब छह, छह अदू आठ, आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह मतलब क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। यानी आपका रिजल्ट वही होगा जो आपका सिंगल डिजिट दो आएगा। देखते हैं किसका दो आता है। ये तो होगा नहीं, ये तो होगा नहीं, ये तो होगा नहीं, आपका उत्तर कौन होगा, डी होगा। फिर से देखो पापा चे पच्चीस मतलब सात, यहां देखो सात पचे पैंतीस मतलब आठ, यहां देखो पांच चौ बीस मतलब दो, यहां देखो बारह तीन पचे पंद्रह, पंद्रह मतलब छह, हाँ यहां पे गलती हो गया, सात पांच बारह है ना, बारह मतलब तीन, तीन पचे पंद्रह, पंद्रह मतलब छह होगा। ठीक है, चलो बहुत खुशी होती है आप लोग इसको कम से कम बढ़िया से रीड कर रहे हैं। तो मेरा ये आंसर गलत हो गया होगा, नहीं ये गलत हो गया होगा, चलो सुधार लेते हैं, कोई बात नहीं, ये मिस्टेक होता है, अक्सर हाँ होता है, हम भी तो इंसान हैं, है ना। चलो यहां पे देखोगे तो आठ सात पंद्रह, आठ सात पंद्रह, पंद्रह मतलब छह, छह अदू आठ, आठ सौ चौदह, चौदह मतलब क्या होगा, पांच होगा, नहीं पांच हो जाएगा। तो मेरा उत्तर ये नहीं होगा, पांच एक छह नहीं होगा, एक नहीं होगा, उत्तर कौन होगा, ए होगा। ठीक है, अब क्लियर है, अब सही है, अब सही है। आठ सात पंद्रह, आठ सात पंद्रह, पंद्रह मतलब छह, छह अदू आठ, आठ सौ चौदह, चौदह मतलब पांच। ठीक है, तो पांच आया है ना, ये उत्तर हुआ। बाकी सबका इसका देखो दो आ रहा है, इसका देखो छह आ रहा है, इसका देखो एक आ रहा है, उत्तर कौन हो जाएगा, ए। क्लियर है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन में, ये रहा अगला क्वेश्चन। देखो अगर प्रतिशत को भी बात आए, मैंने बोला कि कभी भी चाहे दशमलव की बात करें, चाहे दशमलव की बात करें, चाहे वो प्रतिशत की बात करें, ये दोनों को इग्नोर कर देना है, दोनों को छोड़ के चलना है, दोनों को छोड़ के चलना है। यहां पे प्रतिशत आया हुआ है, अतः इसको भी हम नहीं देखेंगे। क्यों नहीं देखेंगे, ये जब भिन्न बताएंगे वहां पे आपको समझा देंगे। अभी पहले इसको कंसेप्ट को सीखें। तीन एक चार, यहां पे ध्यान, क्या इसका मतलब होगा, चार होगा। यहां देखो छह अदू आठ होगा, होगा कि नहीं। और यहां पर देखोगे नौ मतलब जीरो, आठ एक नौ मतलब जीरो, छह अदू आठ होगा। क्लियर है भाई। यानी यहां पे आपका आ गया आठ चौ बत्तीस, आठ चौ बत्तीस, आठ चौ बत्तीस मतलब पांच गुना का भाट बराबर आ गया आठ। क्लियर है, क्लियर है यहाँ पे। अब इस यहाँ पे वास्तव में कंसेप्ट हमें कुछ और पढ़ना है जो अभी आप नहीं सीखे हैं। यहाँ पे भाट का मान निकालना होगा तो आठ बटा पांच आ जाएगा। इसका कंसेप्ट अभी हम नहीं सीखेंगे, ठीक है, इसका कंसेप्ट अभी नहीं सीखे हैं हम, जस्ट अब बताते हैं इसका कंसेप्ट क्या करेंगे। ऐसे तो नीचे पांच आया तो ऊपर दो से गुना कर देंगे, आठ दूनी सोलह मतलब सात, इसका सिंगल डिजिट सात आएगा, वही मेरा उत्तर होगा। छह ये उत्तर नहीं होगा, चार एक पांच ये उत्तर नहीं होगा, छह एक सात हो सकता है, आठ एक नौ मतलब जो नहीं होगा। आपका उत्तर कौन हो जाएगा, सी हो जाएगा। लेकिन ये सीखने के बाद ऐसे करेंगे। अभी क्या करेंगे सो देखो, अभी हम फिलहाल ये भी तरीका मेरे पास आना चाहिए, इसीलिए सारा चीज एक ही बार नहीं बताया जाता है। सारा चीज एक बार ना बताने के पीछे भी कुछ ना कुछ रीजन होता है।
अगर हम नहीं जाने तो कैसे बताएंगे। यानी भाट का मान ये वाला है, इतना तो सबको पता है। यहां पे भाट का मान ये वाला है, इतना तो सबको पता है। भाट में अगर हम पांच से गुना करेंगे तो कितना आना चाहिए, आठ। यानी कि इसको में अगर हम पांच से गुना करेंगे पांच से तो कितना आना चाहिए, आठ। यहां पे पांच से गुना करेंगे तो आठ आना चाहिए। क्लियर है, इसके आधार पे हम उत्तर निकालेंगे। ठीक है, अब यहां पे ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, अब यहां पे ध्यान दीजिएगा, पांच एक छह पच्चीस तीस, तीस का मतलब क्या होगा, तीन। क्या ये उत्तर होगा आठ आया? तो कहेंगे नहीं, ये मेरा उत्तर कतई नहीं हो सकता। यहां पे गौर करोगे, अगर यहां पे पा-, पांच चार एक पाँच पाँच पच्चीस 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 मतलब क्या होगा, सात। क्या आठ आया? नहीं, ये कतई नहीं मेरा उत्तर हो सकता है। यहां पर देखो छह एक सात, सात पच्चीस पैंतीस, पैंतीस मतलब आठ है ना। क्या आठ आया? तो कहोगे हाँ ये उत्तर हो सकता है, होगा भी नहीं कहेंगे। यहां देखो आठ एक नौ मतलब जीरो, जीरो से किसी में गुना करो उसका मान जीरो ही हो जाता है। क्या ये आठ आया? तो नहीं। क्या ये आपका उत्तर हो सकता है? नहीं, क्योंकि आठ नहीं आया। आपका उत्तर कौन सही होगा? सी सही होगा। ठीक है, अब यहां पे भिन्न का कंसेप्ट भी थोड़ा सा हम सीख लें, क्योंकि अब जो भी क्वेश्चन आपको आने वाला है लगभग भिन्न वाला आपको देखने को मिलेगा। अतः यहां पे ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा हल्का सा, अब हल्का सा यहां पे ध्यान दीजिएगा। हम यहाँ पे हम बोल रहे थे, यहाँ पे गौर करिएगा, अगर भिन्न की बात हो, जैसे मान लो भाग की बात करें या भिन्न की बात करें, है ना, भिन्न, भिन्न का मतलब समझते हैं ना, भिन्न का मतलब हुआ जैसे कि पंद्रह बटा, है ना, यहाँ पे दे दे पच्चीस या दो सौ पैंसठ, ऐसा कुछ दे दे, ऐसा रहे तो यहाँ पे हम इस सी नाइन का यूज कैसे करते हैं इसकी बात हम करने वाले हैं। गौर से समझिएगा, कभी भी कभी भी आप जब भिन्न लिखेंगे तो उसके हर में या तो एक आएगा या दो आ सकता है या तीन आ सकता है या चार आ सकता है या पांच आ सकता है या छह या सात या आठ या नौ आ सकता है। ठीक है, बात को समझिएगा, या क्या आ सकता है भैया, नौ आ सकता है। इसके अलावे कोई टर्म नहीं आएगा, क्योंकि सिंगल डी निकालोगे तो एक से लेकर नौ ही तक अंक आना है, जीरो तो आना नहीं, नौ का मतलब जीरो। क्लियर है। तब कोई भी भिन्न जब लिखते हैं तो यहां पे यह ध्यान रखना है कि उसके हर में या तो एक आएगा या दो आएगा या तीन आएगा या चार आएगा या पांच आएगा या छह आएगा या सात आएगा या आठ आएगा या नौ आएगा। क्लियर है भाई। अब यहां पे एक बात बताओ, हमें पता है कि जब भी भिन्न लिखते हैं, जैसे मान लो सत्रह बटा एक, सत्रह बटा एक का मतलब क्या होता है, सत्रह ही तो होता है। यानी अगर हर में एक आया तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, हर में एक आया तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, अंश जो रहेगा वही मेरा आंसर होता है। तो यहां पे अगर एक है तब तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन एक के अलावा कोई और अंक है तब कोशिश आपको रहना चाहिए कि सबको एक बनाना, सबको एक बनाना। एक कैसे बनेगा, इसमें कितना से गुना कर दिया जाए कि ये एक बन जाएगा, तो हम कहेंगे पांच से। देखो पांच से अगर ऊपर नीचे गुना करते हो तो पांच दूनी दस, दस का मतलब क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, हर में एक हो गया, काम आपका खत्म हो गया। यानी वैसा भी जिसका हर का सिंगल डिजिट, सिंगल डिजिट की बात कर रहे हैं, दो आवे तो ऊपर में सिर्फ पांच से गुना कर देना।
तीन, तीन में कोई भी ऐसा संख्या से गुना करके तुम देख सकते हो कभी एक नहीं आने वाला। तीन जब एक बार आ जाता है तो वो जाता ही नहीं है, अतः तीन में क्रिया का लागू हम नहीं कर सकते हैं। अगर चार की बात किया जाए तो देखो अगर सात से ऊपर नीचे तुम गुना कर देते हो तो सच्चौ अट्ठाईस, अट्ठाईस का मतलब दस, दस का मतलब क्या होगा, एक में कन्वर्ट हो जाएगा। यानी हर में अगर सात चार है तो ऊपर नीचे सात से गुना कर देना। अगर पांच है तो देखो दो से गुना कर दोगे है ना, तो आ जाएगा एक, पांच दूनी दस, दस का मतलब क्या होगा भैया, एक होगा। छह है तो छह में कोई भी ऐसा संख्या आपको नहीं मिलेगा जिसे गुना करोगे तो वह एक में कन्वर्ट होगा, क्योंकि जिसको में तीन आ गया ना वो कभी एक नहीं बनेगा। आगे बढ़ो, सात है तो सचो के अट्ठाईस, चार से ऊपर नीचे गुना कर देना तो सचो अट्ठाईस, अट्ठाईस का मतलब क्या होगा दस, दस का मतलब क्या होगा एक हो जाएगा। अगर आठ है तो ऊपर नीचे आठ से अगर गुना कर दिया जाए तो अठी अठी चौंसठ, चौंसठ का मतलब छह प्लस चार यानी कि कितना हो जाएगा दस, यानी कि कितना हो जाएगा एक हो जाएगा। नौ में तीन आया हुआ है, अतः ऐसा कोई भी संख्या आपको नहीं मिलेगा जिसको में, जिसको में गुना करने पर यह एक बन जाए। क्लियर है? इतनी सी बात आपको अगर समझ में आ गया हो तो प्लीज कमेंट्स करके हमको बताइएगा, प्लीज प्लीज अब इसको बताइएगा। जो भी आपका प्रॉब्लम है, कॉल मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर पे बात कर लीजिए, प्लीज क्लास डिस्टर्ब मत करिए क्योंकि ये सब के लिए ओपन है आज, ठीक है। जो भी आपका प्रॉब्लम है मोबाइल से बात कर लीजिए, है ना, उस पर आपको सारा चीज मिल जाएगा। अब तो यहां तक आपको क्लियर हो गया, यहां तक क्लियर हो गया। अगर क्लियर हो गया तो अब और समझिए इसको, बढ़िया से समझिएगा, ज्यादा क्वेश्चन बनेगा। अब यहां पे एक चीज केयर है कि नीचे दो है तो ऊपर पांच सौ गुना, यहां पे ध्यान देना, नीचे दो है तो ऊपर पांच सौ गुना, अगर ये पांच है तो ऊपर दो सौ गुना। गौर से समझना जो समझा रहे हैं इसको, इसको अगर तुम देखते हो, इसको, इसको अगर देखते हो तो क्या कर सकता है भैया कि दो को पांच में बदल, एक में बदलने के लिए पांच सौ गुना और पांच को एक में बदलने के लिए दो सौ गुना, यानी कि, यानी कि इसको हम लिख सकते हैं दो बटा पांच। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर नीचे पांच है तो दो से गुना और अगर दो है तो पांच से गुना, पांच है तो दो से गुना, दो है तो पांच से गुना, ये दोनों का काम खत्म। अब यहां पे ध्यान देना, थोड़ा सा यहां पे ध्यान देना, अगर हम ये दोनों की बात करें, ए वाला, ए वाला, ए दोनों की बात करें तो क्या दिखाई दे रहा है, चार है तो सात से गुना, सात है तो चार से गुना, यानी अगर हम इसको कहना चाहें तो चार बटा सात, चार बटा सात, चार बटा सात, यानी सात है तो चार से गुना, चार है तो सात से गुना। पहले समझ लो, बहुत आराम से समझ जाओगे। एक बच गया ए वाला, ए वाला, ये वाला, यानी कि आठ बटा आठ, यानी कि आठ रहे तो उसको मैं आठ से गुना कर देना, ठीक है। अब बच गया कौन भाई, बच गया कौन, तो यहां पे गौर से समझो, बच गया, गया उसको भी हम यहां पे देखने का प्रयास करते हैं। तो बच गया हमारे पास तीन, ये वाला तीन, तीन और बच गया छह और बच गया नौ, तीन छह और नौ, ऐसा संख्या बच गया कि अगर हर में आ जाए, अगर हर में आ जाए तो उसको एक हम नहीं बना सकते हैं। तो ऐसा स्थिति में क्या करोगे, ऐसा स्थिति में क्या करोगे, तो थोड़ा सा यहां पे ध्यान देना। अगर तीन छह और नौ अगर हर में आ जाए तो छह और नौ के केस में, है ना, छह और नौ के केस में ऊपर नीचे, ऊपर नीचे तीन से, तीन से, है ना, भाग देना, क्या देना, भाग देकर, देकर तीन हटाना, तीन हटाना है। अगर तीन हट गया तब तो ठीक है, नहीं हटा तो उसका मान असंतः में आएगा। मान क्या में आएगा, असंतः में, असंतः में। क्लियर है? यहां पे ध्यान देना, अगर हार में तीन या नौ आ जाए, तीन या नौ आ जाए तो उसको तीन से काटने का प्रयास करना, काटने का प्रयास करना। अगर कट जाता है यानी कि तीन हट जाता है तब तो आप सी नाइन का यूज कर लोगे, सी नाइन का यूज कर लोगे, अन्यथा सी नाइन का यूज हम यहां पे नहीं कर पाएंगे। अगर तीन नहीं हटेगा तो उसका आंसर आसनता में आएगा, लगभग में आएगा, दशमलव में आएगा, जिसका हल सी नाइन से हम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आसनता पर सी नाइन का यूज हम नहीं करते। नौ आवे तो वही क्रिया को दोहराना, नौ को हटाने का प्रयास करना, हटाने का प्रयास करना। कैसे करेंगे वो हम बताएंगे। हट गया, हट गया, हट गया तब तो सी नाइन का यूज हम कर लेंगे, और नहीं हटा तो इसका भी मान क्या आएगा, असंतः में आएगा। अतः यहाँ पे सी नाइन का यूज हम नहीं करते, असंतः मान में सी नाइन का यूज हम न करते, लगभग मान जिसको कहते हो। खैर हम सारे क्वेश्चन में समझाएंगे। यानी हम क्या सीखा कि अगर भिन्न का कैलकुलेशन हो और हर में कोई भी अंक आ जाए तो कैसे करना है, दो आ जाए तो पांच सौ गुना कर देना, पांच आवे तो दो सौ गुना करना, चार आवे तो सात सौ गुना, सात आवे तो चार सौ गुना, आठ आवे तो आठ से गुना। यहीं पे एग्जाम्पल लेकर आपको हम समझा देते हैं। यहाँ पे जैसे मान लो कि एक एग्जाम्पल यहाँ पे दे दे, सपोज मान लो तीन चार सात ये दे दिया, और नीचे आपको दे दे सात एक आठ इतना दे दे, ठीक है। अब इसको हल करना है, यानी कि सिंगल डिजिट में कन्वर्ट करना है। सपोज मानना, तो सबसे पहले नीचे देखो, नीचे देखो आठ एक नौ मतलब जीरो, क्या आ गया सात, नीचे सात आया तो कुछ नहीं करना, ऊपर कैसे गुना कर देना, चार से गुना कर देना। क्या करना भैया, चार से गुना करना, नीचे का काम समाप्त, नीचे का काम समाप्त, आपका सिंगल डिजिट आ जाएगा चार तीन सत सत्ते उनचास मतलब चार चौ सोलह मतलब सात, कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा। नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, हम तो समझाने के लिए आपके बीच हैं ही। अगर आपको यहाँ पे एग्जाम्पल दे दे, पहले बढ़िया से समझ लीजिए उसके बाद आंसर दीजिएगा। दो सात आठ बटा मान लो पाँच चार दो रहे, ऐसा रहे, ठीक है। अब इसको हमको सिंगल डिजिट निकालना है तो क्या करोगे, नीचे देखो पांच चार नौ मतलब जीरो, दो आ गया, दो आ जाए तो ऊपर पांच से गुना कर देना, नीचे वाला का काम खत्म, बस। यानी सात दो नौ मतलब जीरो, आठ पच्चीस चालीस मतलब क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। यानी भिन्न में रहेगा तो नीचे अगर पांच आवे तो दो से, दो आवे तो पांच से, सात आवे तो चार से, चार आवे तो सात से, आठ आवे तो आठ से गुना कर देना, अपने आप उसका सिंगल डी निकल जाएगा। सर पुराने स्टूडेंट के लिए कोर्स में छूट दीजिए। चलो भैया पहले यहाँ पे क्लास कर लो। यहाँ पे आ रही है बात समझ में या नहीं आ रही है, बात आ रही है समझ में या नहीं आ रही है? नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, आगे यहाँ पे हम समझाते हैं इस क्वेश्चन के द्वारा, आगे समझाते हैं इस क्वेश्चन के द्वारा। यहाँ पे कहता है आठ दो दस, एक एक दो दो, ये आ गया दो। यहाँ पर देखोगे आठ आठ सोलह मतलब सात, यहाँ पर देखोगे सौ चार दस, एक एक दो दो, यहां पर देखोगे आ जाएगा पांच या पंद्रह मतलब छह, यहां पे आ जाएगा दो। अब इसको हल करेंगे तो सात दूनी चौदह, चौदह का मतलब हो जाएगा पांच माइनस छह दूनी बारह का मतलब हो जाएगा तीन बराबर दो गुना भाट। अब यहाँ पे भाट का मान निकालोगे तो पांच में से तीन गया दो, दो बटा आ जाएगा दो, क्लियर है। तो कभी भी दो बटा दो आ जाए तो इसको काट मत देना, काट मत देना, नीचे एक बनाने का प्रयास करना। एक कैसे बनेगा तो हम बताए थे नीचे दो हो तो ऊपर पांच से गुना कर देना, पांच दूनी दस मतलब क्या हो जाएगा एक, नीचे दो हो तो ऊपर पांच से गुना कर देना, इसको छोड़ देना बस, है ना। पांच दूनी दस मतलब एक, किसका एक आता है तो नौ मतलब जो सौ पांच ग्यारह मतलब दो, ये आपका आंसर नहीं हो सकता। नौ मतलब जीरो, नौ मतलब जीरो आ गया छह, ये आपका उत्तर नहीं हो सकता। चार एक पांच, ये आपका उत्तर नहीं हो सकता। आठ एक नौ मतलब जीरो कितना आया एक, ये आपका सही उत्तर होगा। क्लियर है भाई। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां पे अगर इस क्वेश्चन की हम बात करें, अगर इस क्वेश्चन की बात करें, यहां पे ध्यान दीजिएगा तो क्या होगा आंसर, जल्दी बताओ। अब आप बना सकते हो, हम भी देख लेते हैं एक बार। कहता है पांच या तीन आठ, कितना होगा भैया आठ, दो एक तीन, कितना होगा तीन। यहां पर देखो पांच या दो सात, प्रतिशत को छोड़ दो, है ना, आठ सौ चौदह या छह दो आठ आठ सोलह, सोलह मतलब क्या हो जाएगा सात, यहां देखो ये कितना हो जाएगा पांच। अब इसको अगर हल करोगे तो आठ या चौबीस मतलब छह, क्लियर है, आठ या चौबीस, चौबीस मतलब छह, प्लस प्लस यहां पे सत्तर उनचास मतलब क्या होगा चार, बराबर भाट गुना का पांच, क्लियर है यहां तक। अब यहां पे ध्यान देना, अगर ये भाट का मान निकालोगे तो छह चार दस, छह चार दस, दस का मतलब क्या होगा एक, एक बटा क्या हो जाएगा पांच, एक बटा क्या हो जाएगा पांच। जो ही हर में पांच आया, जो ही हर में पांच आया तो ऊपर कैसे गुना कर दोगे दो से, यही आपका सिंगल डिजिट हो जाएगा, ठीक है। नीचे जो ही पांच आया इसको छोड़ देना, इसके बाद ऊपर में कैसे गुना कर देना दो से, क्यों, क्योंकि एक बटा पांच को आने पर नीचे ऊपरे दो से गुना कर सकते हो ना, तो क्या आएगा दो बटा एक, यानी कि दो आएगा। बात को समझो, लेकिन इतना काम नहीं करना क्योंकि तुम यह सीख चुका है, है ना, तुम ये सीख चुका है।
हमें समय बचाना है, इसलिए जो ही नीचे पांच आवे तो ऊपर दो से गुना करना, जो ही नीचे सात आवे तो इसको देखते के साथ ऊपर में खाली चार से गुना कर देना, जो ही नीचे आठ आवे आठ देखते साथ ऊपर में आठ से गुना कर देना, जो मैंने आपको बताया है। बात आ रहा है समझ में या नहीं आ रहा है, है ना। अब यहां पे गौर करिए, आंसर देने का प्रयास करिए, यानी आपका वही आंसर होना है जिसका दो आना है, जिसका दो आना है। यहां पर देखोगे नौ मतलब जीरो, पांच दो सात, ये मेरा कतई उत्तर नहीं हो सकता क्योंकि मेरा आंसर दो आ रहा है। अब यहां पर देखोगे पांच पांच दस मतलब एक, आठ एक नौ मतलब जीरो, कितना आ रहा है दो, हाँ ये उत्तर मेरा हो सकता है। छह तीन नौ मतलब जीरो, आठ सौ चौदह मतलब पांच, ये मेरा उत्तर कतई नहीं हो सकता। यहां पर देखो नौ मतलब जीरो, आठ सौ सोलह मतलब सात तीन दस यानी कि एक, ये मेरा उत्तर कतई नहीं हो सकता। आपका आंसर कौन होगा तो कहोगे बी होगा। क्लियर है भाई, क्लियर है, क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखो, हम जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया है उस क्वेश्चन की भी हम बात करेंगे भाई। जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया है उस क्वेश्चन को भी बात करेंगे। प्रीवियस में पूछा गया क्वेश्चन, बहुत डिफिकल्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन का, लेकिन पहले इसको कंप्लीट करिए, प्रैक्टिस करिए, उसके बाद इस क्वेश्चन को देखा जाए तो यहाँ पे होगा पांच और नौ मतलब जीरो, ये आ जाएगा तीन। यहाँ पर देखोगे पांच और नौ मतलब जीरो कितना आ जाएगा एक, यानी आपका रिजल्ट आ जाएगा तीन बटा एक यानी कि तीन, क्योंकि नीचे अगर एक है, नीचे अगर एक है तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। फिर से देखो पांच और नौ मतलब जीरो, तीन बच गया, भागा है तो यानी कि बटा पांच और नौ मतलब जीरो एक, तीन भागा एक का मतलब तीन बटा एक, नीचे में एक है तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ना है, यानी तीन वाला आपका उत्तर होना चाहिए। सात दो नौ मतलब जीरो पांच, ये आपका आंसर नहीं हो सकता, है ना। सात तीन दस एक चार, ये आपका आंसर नहीं हो सकता। सात दो नौ मतलब जीरो, ये आया तीन, ये आपका उत्तर नहीं हो सकता। सात चार ग्यारह, सात सात चार ग्यारह मतलब दो, काट दिए इसको भी ना, ये तीन आया था ना, सात चार ग्यारह मतलब दो, ये आपका आंसर नहीं हो सकता। सात दो नौ मतलब जीरो तीन, तीन इसका आया, ये आपका आंसर होगा, यानी बी ऑप्शन आपका सही होगा। क्लियर है भाई, यहां तक कोई दिक्कत की नहीं को, क्योंकि आपका आंसर क्या होना है, तीन होना है। तीन किसका आया, बी का आया, बाकी किसी का नहीं आया। क्लियर है यहां तक, क्लियर है। अगला क्वेश्चन को अगर देखोगे यहाँ पे, इस क्वेश्चन को देखेंगे, इस क्वेश्चन को, तो ये क्या कहता है देखा जाए, यहां पे देखोगे, हाँ थोड़ा सा समझने का प्रयास करना है ना। नौ मतलब जीरो, छह तीन नौ मतलब जीरो, कितना बज रहा है भैया, तीन बज रहा है। यहाँ पे इस क्वेश्चन को समझना भाई, अब ये क्वेश्चन को समझना है आपको थोड़ा सा, यहाँ पे गौर से समझना है क्वेश्चन को। ये क्वेश्चन दे रखा है चार एक छह जीरो दशमलव सात एक पांच बटा में दे रखा है तीन तीन छह नौ, ये दे रखा है। अब यहां पे हम देखा तो हमें दिखाई दे रहा है नौ मतलब जीरो, छह तीन नौ मतलब जीरो, कितना दिखाई दे रहा है तीन, नीचे में तीन है ना। मैंने बताया कि अगर हार में तीन आ जाए या छह आ जाए या नौ आ जाए, ठीक है, तो वहां पे सी नाइन डायरेक्ट हम नहीं लगा सकते।
डायरेक्ट हम वहां पे सी नाइन नहीं लगा सकते। हमें सी नाइन अगर लगाना है तो पहले ये तीन को हटाना होगा, मतलब ये तीन को पहले क्या करना होगा, हटाना होगा। तो कैसे हटाएं, क्या इसको मिटा दें? नहीं, तीन से भाग देकर, यानी तीन से इसको काटने का हम प्रयास करेंगे। गौर से समझिएगा, यहाँ पे इसका सिंगल डिजिट हर में तीन आ रहा है, अतः यहाँ पे डायरेक्ट अब हम सी नाइन नहीं लगा सकते। क्या करेंगे, तो इसके लिए तीन को इसको में से हटाएंगे। कैसे हटेगा, अब देखो यहाँ पे, यहां से अगर तीन से भागा देते हैं तो ग्यारह तिया तैतीस, दो तिया छः, तीन तिया नौ, देखो तो तीन तीन बार में कट जा रहा है, है ना, तीन दो पाँच दो सात, बिल्कुल अब इसका सिंगल सात आने लगा, यानी नीचे भी तीन से और ऊपर भी तीन से क्या करोगे, भागा दोगे, ऊपर भी तीन से भागा दोगे तो यहाँ पे कहोगे एक मतलब तीन, तीन तिया नौ, आठ तिया चौबीस, छः तिया अट्ठारह, नौ तिया सत्ताईस, जीरो, पाँच तिया पंद्रह। दशमलव को मत देखना, दशमलव को मत देखना, दशमलव से नफरत है। यानी ऊपर नीचे अगर हम तीन से भागा दे दिया तो तीन हट गया। देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे अगर दिखाई देगा तो तीन और दो पाँच और दो सात, कितना आ गया भैया, ये वाला सात आ गया, कितना आ गया सात, नीचे सात आ गया तो ऊपर क्या करोगे, चार से गुना कर दोगे, नीचे सात आ गया तो ऊपर क्या करोगे, चार से गुना करोगे, आपका सिंगल डिजिट निकल गया, नहीं निकल गया। देखो नौ मतलब जीरो, पाँच चार नौ मतलब जीरो, आठ सौ चौदह, चौदह मतलब पाँच, पाँच चौ बीस, बीस का मतलब दो, यानी सिंगल डिजिट आपका कितना आ गया भैया, दो आ गया। अब देख लो दो किसका आता है, तो कहोगे पाँच चार नौ मतलब जीरो एक, ये आपका उत्तर नहीं होगा। पाँच तीन आठ एक नौ मतलब जीरो, ये आपका उत्तर नहीं होगा। पाँच तीन आठ एक नौ है ना, पाँच तीन आठ एक नौ ये आ गया दो, है ना, ये उत्तर हो सकता है। यहाँ देखो पाँच तीन आठ एक नौ मतलब जीरो, आपका उत्तर एक आया, ये आपका उत्तर नहीं होगा। कौन आंसर होगा, तो दो उसका आया था, आपका उत्तर कौन सही होगा, तो बीस सही होगा। मैंने क्या बताया था आपको कि तीन छः नौ अगर आ जाए तो डायरेक्ट सी नाइन का यूज मत करना, सी नाइन का यूज मत करना। यूज करना है तो इसमें से पहले तीन को हटाना होगा। मैंने देखा नौ मतलब जीरो, छः तीन नौ मतलब जीरो, तीन, यहाँ पे तीन आ रहा था सिंगल डिजिट, क्या आ रहा था भैया, यहाँ पे तीन आ रहा था, तो हमने क्या किया, तीन से ऊपर नीचे भाग दे दिया, कट गया, है ना, तो यहां से तीन हट गया, तीन दो पांच दो सात आ गए। अब तब यहां पे नीचे सात तो ऊपर चार से गुना कर दिया। क्लियर है? हमें लगता है ये बात आप समझ रहे होंगे। हम क्या बताना चाह रहे हैं, हमें सीखना है, हमें सीखना है, स्पीडली नहीं, फाउंडेशन बैच है, रिलैक्स में हमें पढ़ना है। क्लियर है भाई, सबको समझ में आ गया? तीन से नौ वाला एग्जाम्पल लीजिए सर जी। <laughs> वही एग्जाम्पल तो ये है, देखो ना, नहीं है बात आ गया समझ में, हाँ या ना?
आ गया समझ में? आगे देखो अगला क्वेश्चन को यहाँ पे, अगला क्वेश्चन को यहाँ पर देखो, अगला क्वेश्चन। अगर ये क्वेश्चन की हम बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, पांच चार नौ मतलब जीरो, तीन दो पांच, नीचे पांच दिखाई दे रहा है, नीचे पांच दिखाई दे रहा है, तो ऊपर तुरंत क्या करोगे, दो से गुना कर दोगे। ऊपर तुरंत क्या करोगे, दो से गुना कर दोगे। बस दो से गुना करते के साथ आपका निकल जाएगा चार तीन सात दो नौ मतलब जीरो, पांच दूनी दस यानी कि एक। आपका वही रिजल्ट होगा जिसका एक आएगा। किसका एक आ रहा है देख लिया जाए, पांच तीन आठ एक नौ मतलब जीरो, ये तो उत्तर होने से गया भैया। पांच और नौ मतलब जीरो, इसका एक आया, ये उत्तर हो सकता है। आगे देखो पांच दो सात एक आठ, ये आपका उत्तर होने से गया। यहां पर देखो सात आठ आठ पांच तेरह मतलब चार, ये भी उत्तर होने से गया। आपका आंसर कौन हो जाएगा, तो कहेंगे बी होगा। ठीक है, हाँ बिल्कुल, नेहा, जितेंद्र, बबलू सबका बी आ रहा है। समझ में आ गया बात, समझा करिए। अगर भिन्न रहेगा तो इसका यूज कैसे करेंगे उस पर हम चर्चा कर रहे हैं। यहां पर गौर करिएगा तो यहां पे आ जाएगा पांच एक छह आ जा रहा है, नहीं यहां पे देखो आठ एक नौ मतलब जीरो, सात सौ तेरह, सात सौ तेरह मतलब चार आ जाएगा, नहीं यहां पर देखो नौ मतलब जीरो कितना आ गया, एक आ गया। यानी अगर देखा जाए तो छह चौ चौबीस, छह चौ चौबीस, चौबीस का मतलब छह, छह भागा एक मतलब छह भागा एक करोगे तो कोई फर्क पड़ेगा, क्योंकि बटा में एक है तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, अतः ये लिखने से कोई फायदा नहीं है। गौर से देखोगे यहाँ पे छह चौ चौबीस, चौबीस का मतलब छह, छह बटा एक यानी कि छह बराबर आ गया भाट प्लस चार तीन सात दो नौ मतलब जीरो एक, यानी भाट का मान आ जाएगा एक, इधर लाओगे तो कितना आ जाएगा, पांच आ जाएगा। क्लियर है। अब देखो किसका पांच आता है, आठ एक नौ मतलब जीरो, क्या आगे आठ, ये उत्तर होगा आपका, नहीं होगा। यहां देखो सात एक आठ चार बारह, बारह मतलब तीन होगा उत्तर, नहीं होगा। यहां देखो आठ चार बारह एक तेरह, तेरह मतलब चार होगा उत्तर, कहेंगे नहीं होगा। आठ सौ चौदह, चौदह मतलब पांच है ना, जब चार में से तीन गलत हो गया तो चौथा क्या होना चाहिए भैया, बिल्कुल सही होना चाहिए। क्लियर है। आ रही है बात समझ में नहीं आ रही है? पुराने स्टूडेंट के लिए कोर्स में छूट दीजिए सर, छूट तो इतना दे दिए थे भाई, नहीं छूट तो बहुत ही दे दिए थे, फिर भी अगर आप कोर्स नहीं परचेज किए तो फिर इसमें मेरा दोष नहीं, आपका दोष है। अब इस क्वेश्चन को देखो, इस क्वेश्चन को देखो और यहाँ पे समझने का प्रयास करना, समझने का प्रयास करना कि यहाँ पे सी नाइन का यूज आप कैसे करोगे। नहीं तो देखो कोई भी पूर्णांक लिखा जाता है तीन पूर्णांक चार बटा पांच, तो सबको पता है इसका मतलब होता है तीन प्लस चार बटा पांच। इसका मतलब क्या होता है, तीन प्लस चार बटा पांच। समझ रहे बात को, तीन प्लस चार बटा पांच। तब तो कर देते हो पांच या पंद्रह चार उन्नीस बटा पांच, क्यों करते हो, क्योंकि इसको ऐड करते हो, ऐड करते हो पांच तिया पंद्रह प्लस चार उन्नीस बटा पांच, यानी कि यही चीज को डायरेक्ट तुम ऐसे लिखते हो, डायरेक्ट ऐसे लिखते हो, लेकिन पूर्णांक तोड़ने के वक्त इतना फास्ट आपको रटा दिया जाता है कि आप सीधे कहते हैं, है ना, पंद्रह चार उन्नीस बटा पाँच, लेकिन वास्तव में इसको क्रिया को इस प्रकार से करते हो, तीन प्लस चार बटा पाँच करते हो तब आता है उन्नीस बटा पाँच। हमें लगता है ये चीज आप जानते भी होंगे, नहीं जानते हैं तो कोई बात नहीं। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, मैंने क्या बताया कि मैंने बताया कि अगर आपको यहाँ पे दे दे तेईस पूर्णांक पंद्रह बटा पच्चीस या सत्ताईस नहीं छब्बीस दे दे, कुछ ऐसा टर्म दे दे, ठीक है, तो हमें कैसे बनाना है, इसका सिंगल डिजिट कैसे निकालना है, तो गौर करिएगा। ये होगा तीन दो पाँच प्लस यहाँ पे क्या छिपा हुआ है भैया, तो कहिएगा प्लस का तीन छिपा हुआ है, क्योंकि इसका मतलब होता है तेईस प्लस पंद्रह बटा छब्बीस, इसका मतलब होता है तेईस प्लस पंद्रह बटा छब्बीस, तो ये होगा तीन दो पाँच। इसका सिंगल निकालोगे तो नीचे आठ आ रहा है तो ऊपर आठ से गुना कर दोगे, नहीं तो हो जाएगा अड़सठ का अड़तालीस, है ना, छः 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 अठी अड़तालीस, अड़तालीस का मतलब चार आठ बारह, बारह का मतलब तीन, यानी इसका सिंगल डिजिट कितना आ जाएगा भैया, आठ आ जाएगा। नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, नहीं समझ में आया कोई बात नहीं। अगर रहे पच्चीस पूर्णांक तेरह बटा मान लो यहाँ पे दे दे, है ना, सत्रह दे दे, कुछ ऐसा टर्म दे दे, क्या करेंगे यहाँ पे सीधे इसको तोड़ेंगे तो ये होगा पाँच दो सात प्लस यहाँ पे कुछ नहीं, मतलब क्या है भैया, प्लस का चिन्ह है, नीचे सत्रह है यानी कि सात एक आठ है, नीचे आठ है तो ऊपर आठ से गुना करोगे तो हो जाएगा चार अठी बत्तीस यानी कि पाँच सात पाँच बारह, मतलब कितना हो जाएगा तीन। सिंगल डिजिट ऐसे भिन्न का हम निकालेंगे। क्लियर है भाई? सर पहले भाग ना होगा, चलो क्लियर है भाई, यहां तक समझ में आ गया। देखो कहीं अगर कैलकुलेशन में थोड़ा बहुत अगर मिस कर जाता है तो उसको सुधार लीजिएगा भाई, ऐसे तो मिस नहीं करता है, है ना, लेकिन फिर भी कहता है द स्क्वायर रूट ऑफ इतना, यानी इतना का वर्गमूल क्या होगा, इतना का हमें वर्गमूल हमें निकालना है, इतना का हमें वर्गमूल निकालना है, ठीक है। तो गौर करिएगा, यहां पे देखो नौ मतलब जीरो, छः एक सात, नीचे सात तो ऊपर क्या ले लोगे भैया चार, इसको अगर हल करोगे तो आ जाएगा तीन, प्लस का आ जाएगा छः चौ चौबीस, चौबीस, छः चौ चौबीस, चौबीस, चौबीस का मतलब छः, छः तीन नौ यानी कि जीरो, छः तीन नौ यानी कि जीरो। हमें निकालना था इसका अंडर रूट कि भैया इसका वर्गमूल क्या होगा, इसका वर्गमूल क्या होगा, इसका वर्गमूल क्या होगा, ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है, क्लियर है, इसका वर्गमूल क्या होगा। लेकिन हम इसका यहाँ पे वर्गमूल ना निकालेंगे, गौर से समझना बनाएंगे कैसे। अगर आपको कोई क्वेश्चन दे दे और कह दे कि 16 का वर्गमूल क्या होगा, 16 का वर्गमूल क्या होगा, तो तुम कहोगे 4 होगा, आंसर कितना आएगा, 4 आएगा। लेकिन, लेकिन अगर ये 4 का स्क्वायर करोगे तो क्या ये 16 आ जाएगा, तो कहोगे बिल्कुल आ जाएगा। उसी ढंग से, उसी ढंग से यहां पर देखो आपका रिजल्ट यहां पे 0 आ गया, आपका रिजल्ट यहां पे 0 आ गया, यानी कि इसका जो वर्गमूल होगा, इसका जो वर्गमूल होगा, है ना, वर्गमूल होगा जीरो का हमें वर्गमूल निकालना है। एक तरह से जीरो का हमें क्या निकालना है भैया, वर्गमूल निकालना है, ऐसा हम कह सकते हैं।
तो यहाँ पे जो संख्या आया होगा, इसका जो रिजल्ट आया होगा, इसका जो रिजल्ट आया होगा उसका अगर स्क्वायर करोगे तो ये जीरो आना चाहिए। और इसका जो रिजल्ट आया होगा वह यही तो है, यानी इसका हम अगर स्क्वायर कर दें, इसका अगर हम स्क्वायर कर दें तो कितना आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। बात से सहमत हो कि नहीं? अगर इसका हम स्क्वायर कर दें तो कितना, इसका स्क्वायर कर दें कितना आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। अब यहाँ पे देखो, अगर इसको हल हम कर रहे हैं तो आ रहा है पाँच, आ रहा है पाँच, और यहाँ पे देखो चार तो ऊपर सात, आठ सत्ते छप्पन, दो पाँच दो सात, सात का स्क्वायर करोगे सस्ते उनचास यानी कि चार आ जाएगा। ठीक है, इसका वर्ग करेंगे तो जीरो आना चाहिए ना, इसका वर्ग करेंगे तो इसका जीरो आना चाहिए, क्योंकि इसका वर्गमूल निकाला है तो ई आया है, इसका वर्गमूल निकाला है तो ई आया है, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो ये वाला आना चाहिए ना, बिल्कुल है ना। तो आया चार, आपका आंसर नहीं होगा। अगर यहाँ पे गौर करोगे इसका तो यहाँ पे नीचे चार तो ऊपर सात करोगे तो हो जाएगा सात चार ग्यारह यानी कि दो, है ना, आठ सत्ते छप्पन, यहाँ पे देखो चार तो ऊपर सात, आठ सत्ते छप्पन, छप्पन का मतलब ग्यारह यानी कि दो, चार और दो छः। अगर छः का तुम वर्ग करोगे है ना तो ये आना चाहिए, तो छः छक्का छत्तीस, छत्तीस का मतलब नौ, नौ का मतलब क्या होगा जीरो, ये हो सकता है। अगर इसकी बात करते हैं, अगर इसकी बात करते हैं तो नीचे चार तो ऊपर क्या आ जाएगा सात, तो सत्य इक्कीस, सत्य इक्कीस यानी कि तीन, तो चार और तीन कितना होगा सात, सात का स्क्वायर करोगे आपका आ जाएगा उनचास यानी कि चार। यहाँ पे अगर आप देखते हो तो नीचे चार तो ऊपर सात जाएगा, तो सात पचे पैंतीस यानी कि आठ, आठ, आठ पाँच तेरह यानी कि चार, चार का स्क्वायर करोगे सोलह, सोलह का मतलब क्या होगा सात। आपका उत्तर ए नहीं होगा, ए नहीं होगा, आपका उत्तर कौन होगा ए, सिर्फ बी, क्योंकि इसका ही जीरो आया है। हमें लगता है ये बात आपको समझ में आया होगा, ये बात आपको समझ में आया होगा। मैंने क्या बताया, मैंने कुछ भी नहीं बताया। हमसे पूछा गया था कि यह संख्या जो दिया गया है या संख्या जो दिया गया है उसका वर्गमूल बताओ, इसका क्या बताओ वर्गमूल, इसका वर्गमूल बताना है आपको, इसका वर्गमूल क्या होगा। तो इसका तो सिंगल आया जीरो, यानी कि जीरो का आपसे पूछा गया है वर्गमूल क्या होगा, ये आपका क्वेश्चन है। यानी जो भाट का मान आया उसको सिंगल निकाल के हमने वर्ग करके देख लिया कि किसको वर्ग करने पर ये जीरो आ रहा है, वही उसका उत्तर होगा। ज्यादा पका दिए इस क्वेश्चन में आपको हम, नहीं भैया। चलो बताओ सर, आप भी एग्जाम के बच्चों की तरह मिस्टेक कर देते हैं। चलो भैया बढ़िया बात है, क्लियर है भैया, ये हम देखे नहीं इसलिए मिस्टेक हो गया है ना, ऐसा तो होगा ही होगा। चलो अब इस क्वेश्चन को देखो, ये क्वेश्चन को देखो, चलो भैया इस क्वेश्चन को देखो क्या होगा। अगर इस क्वेश्चन की हम बात करें तो वास्तव में इसको ए मानोगे तो A square plus two A B plus B square के फॉर्मेट पे है।
अगर इसको गौर से देखोगे, अगर इसको गौर से देखोगे तो ए वाला आपका है ए स्क्वायर, ए वाला आपका है two A B, two A B, two A B, यहाँ पे ध्यान देना, ए वाला आपका है टू ए बी और ए वाला आपका है बी स्क्वायर। अगर देखा जाए तो वास्तव में ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मेट ये है। बनाने के लिए तो बहुत आसानी से बना लोगे। ए आपका ए है, अब बी आपका ए है, ये दोनों को जोड़ के स्क्वायर करोगे आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन हम वैसा नहीं करने वाले, हम यहाँ हम यहाँ पे सिंगल डिजिट का यूज करके इसको बनाने वाले हैं। ठीक है, सिंगल डिजिट का यूज करके बनाने वाले हैं। चलो शुरू करते हैं यहाँ बनाने के लिए। अब यहाँ पे गौर करोगे, अगर इसका आप सिंगल डिजिट निकालोगे इसका, तो नीचे पाँच है तो ऊपर दो डालना होगा, नीचे पाँच है तो ऊपर दो डालना होगा, तो तीन अशो नौ, नौ का मतलब क्या होगा जीरो। अगर ये जीरो हो गया, अगर ये जीरो हो गया तो पूरा को क्या बना देगा भैया, यहां से यहां तक को क्या बना देगा, जीरो बना देगा। ठीक है, अब इसको में एगो जीरो अगर आ गया, इसका मान निकाल चुके हैं यहाँ पे जीरो, तो दो गुना जीरो गुना इतना, तो पूरा को क्या बना देगा, जीरो बना देगा। अब यहाँ पे इसकी अगर कैलकुलेशन करोगे तो ये हो जाएगा नीचे पाँच है तो ऊपर दो, तो दो दूनी चार, यही चाहिए है, तो चार गुना चार यानी कि सोलह, सोलह का मतलब क्या होगा, सात होगा, यानी भाट का मान आपका बिल्कुल आ गया कितना भैया, सात आ गया। देखो पाँच एक छः उत्तर नहीं होगा, छः एक सात हो सकता है, सात एक आठ नहीं होगा, आठ एक नौ नहीं होगा, आपका उत्तर कौन सही हो जाएगा, बी सही हो जाएगा। क्लियर है भाई, क्लियर है? हाँ बिल्कुल बी होगा। ठीक है, लगता है बहुत ज़्यादा क्वेश्चन को हम करा दिए हैं, है ना, और पहला दिन का लंबी क्लास ज़्यादा बढ़िया होता नहीं है, इसलिए थोड़ा सा हम चाहेंगे ये सब क्वेश्चन को pdf आपको हम दे देंगे, <coughs> एक बार पहले आप बना लीजिएगा, उसके बाद कल का क्लास लेकर पूरे c9 को हम सीख लेंगे। और फिर ये भी देख लेंगे कि जब कॉमर्शियल मैथ हो, व्यवसायिक गणित हो, यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज हो, एवरेज हो, और भी चैप्टर का क्वेश्चन हो, तो वहां पे ये c9 का यूज हम कैसे करते हैं, ये c9 का यूज वहां पे हम कैसे करते हैं, ये बात हम सीख लेंगे। उसके बाद ये भी सीख लेंगे कि इसका कंडीशन क्या है, यानी कि ऑप्शन वाली बात जो आपके मन में चल रहा है कि अगर ये वाला जो सात आया किसी और का आया होता तो फिर हम कैसे उसको बनाते, या वैसी स्थिति में हम क्या करते। ठीक है दोस्तों, तो क्लास कैसा लगा थोड़ा सा एक बार कमेंट्स करके हमको बता दीजिए, ताकि सुकून का नींद हमें आ सके। क्या अभी भी मन में कोई डाउट आपका चल रहा है, थोड़ा सा कमेंट्स करके बताइएगा। नेक्स्ट क्लास सर कल होगा। एक भाई यहाँ पे ध्यान देना, ये क्लास जो आपका चलेगा, ये क्लास जो आपका चलेगा करीब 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 डेढ़ से दो घंटे का चलेगा, डेढ़ से दो घंटे का चलेगा ये क्लास। क्लियर है? और ये क्लास आपको सोमवार से सोमवार से शुक्रवार तक ही हम चलाएंगे, क्योंकि दो दिन शनिवार और रविवार हमें कुछ कंटेंट भी कंटेंट बनाना होगा और भी क्लास के लिए, है ना। ऐसे भी सप्ताह में पाँच दिन बहुत बहुत क्लास हो जाता है, इसका प्रैक्टिस भी तो आपको करना है ना। तो सोमवार से शुक्रवार ये क्लास चलना है। सर सोमवार से शुक्रवार तक ये क्लास चलना है, ठीक है, लेकिन डेढ़ से दो घंटे का क्लास लेंगे। मैक्सिमम कोर्स को समाप्त होने में, क्योंकि ये सिर्फ अर्थमेटिक का बैच है, अंकगणित का बैच है, तो पांच से है ना छह माह मैक्सिमम ऐसे कोशिश करेंगे कि आपका क्लास को हम चार माह में समाप्त कर दें, चार माह में समाप्त कर दें। क्योंकि ऑनलाइन में एक बेनिफिट क्या मिलता है कि बोर्ड पर से क्वेश्चन का सोल्यूशन उतारने में, है ना, जो हम बता रहे हैं उसको उतारने में आपका वक्त नहीं जाता, बाद में भी आप उतार लेते हैं, अभी उतारने का आपको मौका नहीं मिलता है। लेकिन ऑफलाइन क्लास में जब हम क्वेश्चन को बताते हैं तो उसके बाद वो बाई बोर्ड से अपने कॉपी पर नोट करते हैं, तो उसमें ज़्यादा टाइम लगता है, ठीक है। अतः यहाँ पे समय हमें बचता है, तो ये मुश्किल से मान के चलो कि ये वाला जो क्लास है आपको चार माह तक, चार माह तक हम कोशिश करेंगे कि आपको हम समाप्त कर दें, ठीक है। ऐसे तो पाँच छः महीना आपका टाइम लिए हैं, वैलिडिटी आपको पता है दस माह तक चलेगा। कोई भी डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो, आप स्वतंत्र होकर हमसे पूछ सकते हैं। और, और आपके पास नंबर भी मेरा होगा इक्यानवे बाईस उनसठ चौंतीस पैंसठ, है ना। इस पर व्हाट्सएप करके भी, है ना, व्हाट्सएप करके भी कोई भी सवाल की, माने कोई भी प्रॉब्लम का जानकारी आप ले सकते हैं। ये टेक्निकल टीम का नंबर है, ठीक है, ये टेक्निकल टीम का नंबर है। यहाँ पे कोई भी मैसेज करेंगे हमारे पास तक मैसेज पहुंच जाती है। वैसा अगर आलतू फालतू ज़्यादा मत करिएगा, उससे ये होता है कि उस मैसेज को रिप्लाई नहीं दिया जाता है और फिर उस नंबर को ब्लॉक कर दिया जाता है, ठीक है। अतः वही चीज़ यहाँ पे मैसेज करना है जो आपका काम का चीज़ हो, ठीक है भाई। सर आप तो मैथ मैजिशियन हो, सर आपका जवाब नहीं, आप ग्रेड हैं। जो क्वेश्चन सर नहीं बनेगा, है ना, जो क्वेश्चन नहीं बनेगा सर आज गणेश। अब यहाँ पे एक विद्यार्थी का पहले ही से चल रहा है, है ना, ये है ऋषभ कुमार, उनका कहना है, ऋषभ है ना, हाँ, कि जो क्वेश्चन नहीं बनेगा उसका क्या करेंगे। ऋषभ सबसे पहले एक बात हमारे प्रश्न का उत्तर देना, यहाँ पे आप क्लास ज्वाइन किए हैं मैथ बनाने के लिए कि मैथ हंड्रेड परसेंट मेरा बने और मेरा सिलेक्शन हो, मेरा टारगेट है जॉब को सेलेक्ट करना, विद्वान बनना मेरा टारगेट नहीं है। रही बात ना मैथ बनने का, तो यहां पे जिस प्रकार से हम आपका मैथ का क्लास लेंगे, यहां हो या ऑफलाइन में, है ना, मैथ में कोई डाउट आपको बचेगा ही नहीं। और ना बनने वाली बात है, है ना, ना बनने वाली बात है, तो उन्हीं से मैथ नहीं बनेगा जो हमारे अनुसार कार्य नहीं करेंगे, यानी प्रैक्टिस नहीं करिएगा। हम बता दिए, आप समझ गए, ठीक है भैया, तो समझे हैं। अभी मैथ का सिर्फ श्री गणेश आपको हुआ है, आप मैथ को सीखे नहीं है। ये जो टॉपिक हम पढ़ाए हैं उसको सीखे आप नहीं हैं। सीखिएगा कब? जब इसकी प्रैक्टिस करिएगा तब। प्रैक्टिस के कब करना है, तो कम से कम प्रैक्टिस के लिए जो आपके पास pdf है उसको कम से कम दस से बारह बार, हम जो कहते हैं वो बिल्कुल आपको सुनना होगा, तब जाकर मैथ आपका अपना होगा। दस से बारह बार, है ना, बनाना होगा, बनाना होगा, है ना। अब बहुत सा विद्यार्थी 10 से 12 बार सुनकर ही वो, है ना, चौंक जाएंगे। अरे भैया, मैथ के लिए आप अपने घर पे एक घंटा का समय निकालिएगा कि नहीं निकालिएगा? एक घंटा का समय आप निकालिएगा कि नहीं निकालिएगा? तो मेरे लिए कम से कम एक घंटा का समय आप निकाल लो, एक घंटा का। आ, एक घंटा में अभी जितना मैंने क्वेश्चन बनाया है उसको बनाकर देखो, क्या तुमको 15 मिनट से ज्यादा लगेगा? 15 के हिसाब से 4 बार तो अब ही हो गया तुम्हारा, 4 बार प्रैक्टिस एक घंटा में हो जाएगा। क्लियर है? तो ये 8 बार 10 बार प्रैक्टिस करना कौन बड़ी बात है, क्योंकि एक दिन में हम ज्यादा मैथ बताते नहीं है, वही मैथ को बार बार बनाना है। और दूसरी बात, हम लोग का एक खासियत होता है, गुण होता है कि जो कुछ भी हम सीखते हैं तुरंत उसका प्रयोग करने लगते हैं। अभी प्रयोग मत करना, है ना, अधूरा ज्ञान प्राप्त करके प्रयोग करोगे तो विस्फोट हो जाएगा। मतलब कहने का यह है कि तुरंत सीखा है, तुरंत कोई नया नया किताब खोलना, नया नया बुक खोलता है बहुत सा विद्यार्थी, और उसमें से क्वेश्चन बनाना स्टार्ट करता है, देखते हैं कि बनता है या नहीं है। नहीं बनेगा, नहीं बनेगा तो फिर वो मायूस हो जाएंगे, है ना, है ये बेकार है, अब वो छोड़ देंगे। वैसा नहीं करना है। अभी आपकी प्रैक्टिस जो मैंने आपको दिया है उसी से बार बार करना है। इतना बात को आप पालन करेंगे तो आपके मन में कभी ये बात आएगा ही नहीं कि ना बनेगा सो, ना बनेगा सो, वो कोई नहीं बना पाएगा। ऑफलाइन में भी आप हमसे पढ़ते हैं, ऑफलाइन में भी अगर आप हमसे क्लास करते हैं तो सोचिए क्या हमसे क्वेश्चन पूछने का मौका आपको मिलता है? नहीं मिलता है, है ना। तो ये मत माइंड करिएगा कि ऑनलाइन में पढ़ रहे हैं तो हमारे मन में जो क्वेश्चन होगा हम कैसे पूछेंगे। वो बात तो आप ऑफलाइन के क्लास में भी नहीं पूछते हैं। हम तो आज 21 साल से पढ़ा रहे हैं, मैंने तो कभी नहीं देखा। अब विद्यार्थी के मन में वैसा सवाल उत्पन्न कैसे हो जाएगा अगर सही टीचर होंगे तो? हम आपको जब पढ़ाएंगे तो आपके मन में जो भी बात चल रहा है वो हमें पहले से पता होता है और उसका निराकरण हम यहीं पे कर देंगे, ठीक है। आपको पूछने का नौबत नहीं आएगा, यकीन मानो हम पर, ठीक है भाई। सर आपके एलिगेशन मेथड के अनुसार अब एलिगेशन कहां से आ गए भैया? सर pdf कहां मिलेगा? pdf, pdf देखो अभी आप ऐप पर ही हैं ना, ऐप पर हैं तो देखो यहां पे आपको लिखा हुआ होगा pdf, है ना, pdf लिखा हुआ होगा, इस पर क्लिक करो, वहां पे इसका pdf मिल जाएगा। लेक्चर देख रहा है ना तुम, लेक्चर है ना, तो लेक्चर के बगल में ही ऊपर में देखो pdf लिखा हुआ होगा, pdf लिखा हुआ होगा, उस पर क्लिक करोगे तो pdf ओपन हो जाएगा, ठीक है। ऋषभ भाई एक बार कोर्स तो पूरा होने दो, तुम खुद कहोगे कि अरे सर आपका जवाब नहीं है, ऑफलाइन में आ, का कोई सवाल ही नहीं है। हाँ हाँ बिल्कुल, आप टेंशन फ्री हो जाओ, बस एक ही बात कहेंगे हम आप लोग को, टेंशन फ्री हो जाओ। तुम बहुत बहुत सही जगह पे तुम्हारा एडमिशन हुआ है, इसके बाद अब आपको इधर उधर भटकने की आवश्यकता नहीं है। मैथ में कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होना है। आज पहला क्लास था इसलिए आप भी, है ना, हमारी भाषा को नहीं समझ पा रहे होंगे, इसीलिए थोड़ा हल्का फुल्का भी लगा होगा, ठीक है भाई। तो हमें विदा देते हैं आप लोग, चलें।
ठीक है, ठीक है, तो हम चलें भाई। आप लोग को बिल्कुल हम यकीन मानो मैथ ऐसा कर देंगे कि मैथ आपको धोखा नहीं देगा। हाँ, अन्य पेपर का आप सोचिए, मैथ को आपको नहीं सोचना। अन्य पेपर जैसे कि आपका पास साइंस है, जीके है, है ना, या और भी इंग्लिश है, जो भी है उसको सोचिए आप। मैथ को आप आज के बाद नहीं सोचेंगे, मैथ को आज के बाद आप नहीं सोचिए। मैथ का टेंशन मेरा है, ठीक है, आपकी जिम्मेदारी हम उठा लिए हैं। बस मेरे लिए इतना ही आपको करना है कि जो हम बताते हैं उसको आप कॉपी पर ना भी समझ में आवे ना तो 5 से 10 बार आप लिख दीजिए अपने कॉपी पर, बस इतने काम करिए ना। हम 21 साल का अनुभव आपके साथ शेयर करते हैं, अक्सर हाँ ये सबको होता है। ठीक है दोस्तों, तो हमें भी दिया लव you, love you. आप लोगों को भी मेरी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। आज पहला क्लास था, मिलते हैं सोमवार को। जब तक खुश रहिए, मगन रहिए। Okay, bye bye.